लेक्चर वन के अंदर हमने पढ़ाया था आपको dissolution of partnership firms. Dissolution पढ़ा था, उसके अंदर रियलाइजेशन अकाउंट बनाया था और partners capital account, cash account और एक क्वेश्चन भी हमने करा था। क्वेश्चन करने के बाद मैंने आपसे कहा था कि डिसोल्यूशन बहुत ईजी है और आपको समझ के चलना है। मैं ये मान के चल रहा हूँ आपको लेक्चर वन बिल्कुल समझ में आया होगा, क्योंकि मैंने बहुत कोशिश करी थी कि आपको समझ में आए, तो आपको समझ में आया ही होगा। अब उससे आगे हम चलने वाले हैं। कॉन्सेप्ट क्या रहेगा सर आज का? आज का कॉन्सेप्ट आपको लेक्चर के बीच में ही पता चलेगा। थोड़ा सा सस्पेंस बना के चल रहा हूँ ताकि कॉन्सेप्ट इससे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तीन पार्टनर्स हैं, एक का नाम है जी, एक का नाम है डब्ल्यू और एक का नाम है एम। ठीक है, हाँ सर ठीक है, तीन पार्टनर है, partnership फर्म है इनकी। सर ये किस चीज़ का बिजनेस करते हैं? इनका कपड़े का बिजनेस है, क्लोथ बिजनेस ये लोग करते हैं। और क्योंकि अभी तक हमने डिसोल्यूशन पढ़ा है, इस partnership फर्म का भी मैं डिसोल्यूशन करवाने वाला हूँ। ठीक है, जिस डेट पे इसका डिसोल्यूशन होगा उस डेट की हमको एक बैलेंस शीट दी है। ये बैलेंस शीट मैं अपनी तरफ से फिगर अज्यूम करके इसके अंदर डाल रहा हूँ, कोई बुक के अंदर ऐसा क्वेश्चन नहीं है, एकदम मनगढ़ंत एग्जाम्पल है, फिगर्स मैं अपनी तरफ से डाल रहा हूँ। आपको पता है बैलेंस शीट में एक साइड पे एसेट्स और एक साइड पे लाइबिलिटीज होती हैं। हाँ सर पता है। एसेट्स के अंदर इसके अंदर देखते हैं क्या क्या है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एसेट्स। partnership फर्म के अंदर फिक्स एसेट है, करंट एसेट है और कैश है। ठीक है, इसका अमाउंट मैं अज्यूम कर रहा हूँ फिक्स एसेट पचास रुपये के, करंट एसेट पच्चीस रुपये के और कैश मैंने यहाँ पे लिख दिया दस रुपये का। ठीक है, हाँ सर ठीक है। अब लाइबिलिटी साइड पे चलते हैं। लाइबिलिटी साइड पे सबसे पहले पार्टनर्स की कैपिटल होगी जी एम डब्ल्यू की। यहाँ पे मैंने लिख दिया partners capital G M W. उसके बाद मैं लिखता हूँ लोन, एक लोन है इनका partnership फर्म का, और उसके बाद थोड़े से क्रेडिटर है। सर अमाउंट क्या है इनका? पार्टनर्स कैपिटल है पच्चीस रुपये की और एम की कैपिटल है बीस और डब्ल्यू की कैपिटल है दस रुपये की। लोन इन्होंने लगा रखा है बीस का और क्रेडिटर है इनके दस रुपये के। सर बैलेंस शीट का टोटल मैच कर रहा है क्या? लाइबिलिटी साइड का twenty five, twenty, ten, बीस, दस, एट्टी फाइव आ रहा है और क्रेडिट एसेट साइड का भी पचास, पिछहत्तर, पिचासी, एट्टी फाइव आ रहा है। टोटल मैच कर रहा है। सर ये कौन सी बैलेंस बैलेंस शीट है? इसके अंदर पार्टनर की कैपिटल ही पच्चीस रुपये की है, पार्टनर्स की कैपिटल ही पच्चीस रुपये की है। तो ये लो, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ अमाउंट इन लैक्स। अब ठीक है, अब इनकी कैपिटल पच्चीस लाख, बीस लाख, दस रुपए के और जितना भी अमाउंट है सब लैक्स के अंदर है। ठीक है ना। इस partnership फर्म का हो रहा है डिसोल्यूशन। हाँ सर डिसोल्यूशन हो रहा है, तो कौन कौन से अकाउंट बनते हैं? एक तो रियलाइजेशन अकाउंट बनता है, कैश अकाउंट बनेगा और इसके अंदर पार्टनर के तीन पार्टनर हैं तो पार्टनर कैपिटल अकाउंट भी बनेगा। तो सबसे पहले देखो मैं रियलाइजेशन अकाउंट बनाता हूँ। रियलाइजेशन अकाउंट बनाने के बाद हम क्या करते हैं, इसके अंदर एसेट ट्रांसफर करते हैं और लाइबिलिटी ट्रांसफर करते हैं। ये देखो मैंने जल्दी से फिक्स एसेट यहाँ से वीडियो थोड़ी फास्ट कर रहा हूँ क्योंकि रियलाइजेशन अकाउंट आपको बनाना आता है, सिर्फ एसेट और लायबिलिटी ट्रांसफर करनी है। ये देखो मैंने सबसे पहले फिक्स एसेट ट्रांसफर करे, फिर करंट एसेट, फिर लायबिलिटी ट्रांसफर करता हूँ तो लोन और क्रेडिटर अमाउंट कितना है इसका 10 और 25। इसके बाद मैं बना लेता हूँ कैश अकाउंट। यहाँ पे मैंने बनाया कैश अकाउंट, इसका बैलेंस कितना है, कैश अकाउंट का बैलेंस हमारा बैलेंस शीट के अंदर था 10 लाख रुपए का, तो यहाँ पे मैंने लिखा 10 लाख। इसके बाद पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बना लेता हूँ जल्दी से। 3 पार्टनर है, 3 कॉलम बनाए मैंने और इनका बैलेंस ब्रॉट डाउन कितना है, इसका बैलेंस कितना है, बैलेंस में यहाँ पे लिख देता हूँ कितना था, 25 लाख, 20 लाख और 10 लाख, तीनों पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट का बैलेंस मैंने लिख दिया। ठीक है, हाँ सर ठीक है, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। लास्ट क्लास में जो करा था वही है, सेम टू सेम, कुछ भी चेंज अभी तक यहाँ पे नहीं है, नया कॉन्सेप्ट अभी तक आपने यहाँ पे कुछ नहीं पढ़ा। अब आगे देखते हैं इस partnership फर्म के अंदर क्या हुआ। एसेट मैंने बेचे, फिक्स एसेट और करंट एसेट बिकेंगे, हाँ सर बिकेंगे। कैश में कितने, इनका कितना पैसा आया सर, फिक्स एसेट तो बिके सिर्फ 10 लाख के और करंट एसेट मैं बेच पाया सिर्फ 5 लाख के। यहाँ पे मैंने लिख दिया 10 लाख और 5 लाख, ठीक है, हाँ सर एकदम ठीक है। अभी 10 लाख और 5 लाख ये कैश अकाउंट के अंदर ये ट्रांसफर हो जाएगा, हाँ सर हो जाएगा। तो कैश अकाउंट के जब मैं अंदर इसको ट्रांसफर करूंगा तो मैं यहाँ पे लिखूंगा टू रियलाइजेशन अकाउंट। अभी तक सेम है लास्ट क्लास का, इसलिए मैं इस पे ज़्यादा कॉन्सेप्ट पे फोकस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि लास्ट क्लास में मैं आपको ये सब समझा चुका हूँ। तो रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर मैंने लिख दिया 15 लाख रुपए जितना भी रियलाइज हुआ ये। अब आप देखो लायबिलिटीज पे कर, लायबिलिटीज हमको पे करनी है 30 लाख रुपए की। मैंने ये मान लिया कि ये कोई भी डिस्काउंट नहीं देंगे, 30 लाख है और 30 लाख ही हमको पे करने पड़ेंगे। लास्ट क्लास में मैंने आपको अजम्पशन भी लिखवाई थी, अगर, अगर क्वेश्चन के अंदर कुछ ना दिया हो तो आप मानेंगे कि लायबिलिटीज बुक वैल्यू पे सेटल करी है और एसेट्स रियलाइज नहीं करे हैं। तो मैं इस क्वेश्चन के अंदर टोटल 30 लाख रुपए की लायबिलिटी है और ये 30 लाख रुपए पे ही सेटल होगी। अब आप कैश अकाउंट के अंदर जाके देंगे तो बैलेंस सिर्फ 25 लाख रुपए का ही है, यानी कि 5 लाख रुपए कम है। ये 5 लाख रुपए कहाँ से आएंगे इनको पे करने के लिए? सर हमने partnership अकाउंट पढ़ी थी, तो partnership अकाउंट के अंदर हमने बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, बचपन मतलब फाउंडेशन से, अगर आपने ट्वेल्थ में कॉमर्स ली थी तो ट्वेल्थ कॉमर्स से ही पढ़ते आ रहे हैं कि partnership accounts के अंदर पार्टनर्स की अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है। अनलिमिटेड लायबिलिटी का क्या मतलब, लास्ट क्लास के अंदर भी बताया था, अभी दोबारा से बता देता हूँ। अनलिमिटेड लायबिलिटी मतलब अगर बिजनेस के अंदर कुछ पैसा कम पड़ जाएगा, मतलब बिजनेस के अंदर कम पड़ जाएगा इन द सेंस जब बिजनेस बंद हो रहा है और बिजनेस के अंदर कुछ पैसा कम पड़ गया तो उसको पार्टनर्स को अपने घर से लेके आना पड़ेगा। इसका मतलब ये होता है अनलिमिटेड लायबिलिटी। अनलिमिटेड लायबिलिटी के लिए देखो पार्टनर्स को कहाँ से लेके आना पड़ेगा, यहाँ से। सर ये क्या बनाया आपने, ये है पार्टनर्स का घर। पार्टनर्स को पैसा लाना पड़ेगा अपने घर से। तो ये जो 5 लाख रुपए कम है ये कौन लेके आएगा सर, जी डब्ल्यू और एम, इसके 3 पार्टनर ये लेके आएंगे। जैसे ही पार्टनर से पैसे मांगने गए डब्ल्यू के देखो पहले ही ऐसे हाथ खड़े हैं, डब्ल्यू ने फिर से अपने हाथ खड़े कर दिए और कहता है मैं एक भी रुपया नहीं दूंगा। है सर डब्ल्यू ऐसे क्यों कह रहा है? डब्ल्यू कहता है मैं एक भी रुपया नहीं दूंगा, मैं हूं इंसॉल्वेंट। क्या हूं? इंसॉल्वेंट। हिंदी में कहते हैं मेरा दिवालिया निकल चुका है। डब्ल्यू कह रहा है कि दिवालिया निकल चुका है। सर इंसॉल्वेंट मतलब, इंसॉल्वेंट मतलब आपको मैं समझा देता हूँ, कहानी जो हमारी चल रही है वो वहीं से कंटिन्यू करेंगे। पहले इंसॉल्वेंट का मतलब आप समझ लो कि क्या होता है। इंसॉल्वेंट का मतलब ये एक इंसान है, हमारे केस में डब्ल्यू है, आप इसको कोई भी नाम दे सकते हैं, मैं आप उस एग्जाम्पल से इसका कोई लेना देना नहीं है, ये सिर्फ मैं आपको इंसॉल्वेंट का मतलब समझा रहा हूँ कि एक बंदा इंसॉल्वेंट कब कहलाया जाता है। ये एक इंसान है, इसने बहुत सारे पैसे ले रखे हैं लोगों से। सर कौन लोग? ये सब लोग, ये जो मैंने यहाँ पे बनाए हैं, इन सब से इसने बहुत सारे पैसे ले रखे हैं। सर कितने सारे पैसे ले रखे हैं? इसने इन सबसे ले रखे हैं 10 लाख रुपए। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 10 लाख रुपीज़। ठीक है सर? हाँ सर ठीक है। अब जब इनसे, इसने इन लोगों से पैसे लिए हैं तो ये लोग पैसे वापस मांगने भी जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे। जैसे ही ये लोग इससे पैसे मांगने जाते हैं तो ये अपनी जेब ऐसे खाली करके दिखाता है कि मेरे पास तो कुछ नहीं है, मैं तुम्हारा पैसा नहीं दे सकता। बहुत शिद्दत करते हैं ये लोग पैसा निकलवाने के लिए, लेकिन ये पैसा नहीं देता। तो ये जो इतने सारे लोग हैं ये पहुंच जाते हैं न्यायालय के पास। सर न्यायालय क्या इंग्लिश में बोलो, ये होता है कोर्ट। ये सारे लोग पहुंच जाएंगे कोर्ट के अंदर। कोर्ट क्या करेगा? कोर्ट पहले तो उससे कहेगा भाई पैसे दोगे या नहीं दोगे, तो ये कोर्ट को भी ऐसे अपनी जेब उठा के कहेगा सर मेरे पास पैसे नहीं है। तो कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट इसकी सारी एसेट्स, एसेट कौन कौन सी सर, इसका घर, इसका घर, ये इसकी चेतक की स्कूटर, इसके घर का टीवी और इसकी गाड़ी, और भी इसके कितने पैसे हो सकते हैं सबको बेचेगा और उनसे पैसे रियलाइज करेगा। इन सबको बेच के मान लो 8 लाख रुपए कोर्ट को मिल गए। सर 8 लाख रुपए मिल गए, लेकिन इसने तो 10 लाख रुपए लिए थे। यही तो बता, ये जो मैं आपको समझा रहा हूँ कि इसमें क्या होता है। इसने क्या करा, 10 लाख रुपए लोगों से लिए थे और लोगों को पैसे देने के से इनकार कर दिया। लोग कोर्ट के पास गए, कोर्ट ने इसके सारे एसेट यानी कि घर, मतलब घर में इंसानों को छोड़ के सब कुछ बेच दिया। इसके पास जितने भी रिलेशन होंगे उन सबको छोड़ के सबको बेच दिया, घर बेच दिया, गाड़ी बेच दी, टीवी बेच दिया, ये आपकी कार, स्कूटर सब बेच दिया। इससे कोर्ट को मिल गया 8 लाख रुपए। ऐसा हो सकता है? हाँ सर बिल्कुल हो सकता है, कितने रुपए के भी बिके। कोर्ट ने सबको फेयर वैल्यू पर रियलाइज कर लिया। सर इसने तो 10 लाख रुपए लिए हैं और मिले हैं 8 लाख, तो टोटल कितने पैसे मिले सर? सिर्फ 80% इसके पैसे वापस मिल पाए। तो इसको इस तरीके से भी कहते हैं कभी-कभी, मतलब कई बार आपको लिखा हुआ अगर दिख जाए 80 पैसा इन अ रुपी, तो इसका मतलब यही होता है कि इसका 80 पैसा मतलब एक रुपये में 100 पैसे, कितना परसेंट? 80%। जैसे इस केस में 10 लाख है और 10 लाख में से सिर्फ 8 लाख ही मिले हैं 80%, तो आप इसको 80 पैसा इन अ रुपये भी बोल सकते हैं। कोर्ट ने इसके सारे एसेट बेचे और कहा कि सिर्फ 80 पैसे इन अ रुपी ही रियलाइज हुआ है। मतलब क्या सर, जिसने से 5 लाख रुपए लिए, ले रखे होंगे उसको कितने पैसे मिलेंगे, 5 लाख का 80% यानी कि 4 लाख। सर किसी ने इससे 1 लाख रुपए लिए, इसने किसी से 1 लाख रुपए लिए हैं तो उसको कितने पैसे मिलेंगे, 1 लाख का 80% 80,000। तो जितने भी लोगों से इसने पैसे लिए सबको 80-80% मिल जाएगा। और जब, और जो बाकी बचे 2 लाख वो इससे कोई नहीं मांगेगा। कोर्ट कहेगा कि भाई साहब अब ये हो चुका है इंसॉल्वेंट, अब इससे कोई भी पैसा नहीं मांग सकता, कोई भी मतलब इंक्लूडिंग कोर्ट, कोर्ट के पास भी बचे हुए लोग चले जाएं तो वो भी इससे पैसा नहीं मांग सकते। इंसॉल्वेंट पार्टनर से, इंसॉल्वेंट इंसान से कोई भी पैसा नहीं मांग सकता। यही इंसॉल्वेंट हमारे केस के अंदर हुआ है डब्ल्यू। अब कोर्ट ने बोल दिया कि ये इंसॉल्वेंट है तो इससे पैसा कोई मंगा नहीं सकता। हाँ सर बिल्कुल बस सही बात है, नहीं मंगा सकता। तो अब पैसा लेके कौन आएगा जो 5 लाख रुपए हमारे बिजनेस के अंदर कम पड़ रहे थे? कौन लेके आएगा, कौन लेके आएगा? सर ये दो पार्टनर है, ये तो इंसॉल्वेंट नहीं हुए, इनसे तो हम पैसा मंगा ही सकते हैं, बिल्कुल मंगा सकते हो। तो ये जो दो पार्टनर बचे हैं जी और एम, ये दोनों लेके आएंगे पैसा 5 लाख रुपए। अब इनकी रेशो थी, मैंने आपको बताई नहीं थी स्टार्टिंग में, one is to one is to one, मतलब इक्वल पार्टनर है, ये मान लो कि चलो इनकी इक्वल रेशो है। अब ये जो दो पार्टनर है जी और एम, इनके बीच के अंदर हो गया है घमासान युद्ध। सर युद्ध किस बात का? इनके बीच हो रखी है घमासान लड़ाई, और लड़ाई इस बात की है कि पैसे कौन कितने लेके आएगा। 5 लाख रुपए कम पड़ रहे थे और ये तो पक्की बात है कि जी और एम को ही लेके आना पड़ेगा। हाँ सर पक्की बात है, वही दोनों लाएंगे। इंसॉल्वेंट से तो हम मंगा ही नहीं सकते, कोर्ट का डिसीजन हम नहीं ठुकरा सकते। इंसॉल्वेंट अगर पार्टनर हो गया तो आप उससे पैसे मांगेंगे तो आपको ही जेल में डाला जा सकता है। तो सर डब्ल्यू तो नहीं ला पाएगा, जी और एम के अंदर लड़ाई चल रही है सिर्फ इसी बात पे कि कौन कितने पैसे लाएगा। ये लड़ाई इतनी बढ़ गई कि ये कोर्ट तक चली गई। सर लड़ाई क्यों बढ़ी? क्या इनको वन इस टू वन जो इनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है उनके अंदर पैसे नहीं लाने चाहिए थे? बेटा हो क्या रहा है वो अलग बात है और होना क्या चाहिए वो अलग बात है। हम पढ़ते हैं लॉ पढ़ते हैं, हम कॉस्ट पढ़ते हैं, अकाउंट्स पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं कि क्या होना चाहिए, लेकिन हो क्या रहा है ये अभी तक हमको नहीं पता। जब हम आर्टिकलशिप में जाएंगे तब हमको पता चले प्रैक्टिकली क्या हो रहा है और थ्योरेटिकली क्या होना चाहिए, ये दोनों अलग अलग बातें हैं। कभी कभी ये दोनों बातें एक ही होती हैं, लेकिन कई केस में ये अलग भी होती है। जैसे इस केस के अंदर इनको वन इस टू वन के अंदर पैसा लेके आना चाहिए था। नॉर्मल कॉमन सेंस हमारा भी यही कहता है सर वन इस टू वन में इनको पैसा लेके आना चाहिए था इनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में, लेकिन ये नहीं लेके आ रहे हैं, एक दोनों आपस में लड़ रहे हैं, तो केस चला गया कोर्ट के पास। कोर्ट के अंदर देखो क्या होता है। कोर्ट के अंदर सबसे पहले यहाँ पे मैं जज बिठा देता हूँ। ये देखो जज, जज बड़ा ही टेंशन में लग रहा है, और ये दो जिनके बीच में लड़ाई हुई है ये दोनों यहाँ पे खड़े हैं, जी और एम। ठीक है, हाँ सर ठीक है। ये जज बड़ा टेंशन में लग रहा है, क्यों? जज टेंशन में है इस भीड़ को देख के।
सर ये कौन सी भीड़ है? अभी बताता हूँ कौन सी भीड़ है। ये जज है, बहुत टेंशन में है, ये इन्हीं दो पार्टनर से पूछता है ये भीड़ किस बात की लगी हुई है कोर्ट के अंदर। जज इन्हीं दो पार्टनर से पूछता है जी और एम से कि भाई साहब लड़ाई तो तुम दोनों की हो रही है, लेकिन ये भीड़ क्यों लग रही है कोर्ट में, इस भीड़ को तो हटाओ। तो ये दोनों पार्टनर्स क्या कहते हैं, सर ये देखो रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर हमको इनके तीस लाख रुपए देने हैं और इनके पैसे अभी तक नहीं मिले हैं। सर क्यों नहीं मिले इनके पैसे? इनके पैसे नहीं मिल रहे हैं लड़ाई के चलते। जैसे ही कोर्ट कहता है, जैसे ही कोर्ट कहता है कि क्रेडिटर के पैसे दो, ये लोग तालियां बजाने लग जाते हैं। जैसे ही कोर्ट जी और एम की बात करता है तो ये लोग शोर मचाने लग जाते हैं। तो जज ने क्या कहा, जज ने कहा आप एक काम करो कि ये जो भीड़ लगी है ना पहले इसको छांटो। सर भीड़ कैसे छांटेंगे? आप इनकी पेमेंट करो, कैश अकाउंट में तो पैसा है नहीं, पेमेंट करेंगे कहाँ से? तो देखो जज ने क्या कहा, मैं पहले एक काम करता हूँ, पहले इनकी पेमेंट की एंट्री करता हूँ। सर आप एंट्री ऐसे कैसे कर सकते हो? मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूँ, बस दो मिनट के लिए मान लीजिए मैंने इसकी पेमेंट कर दी। तो मैंने इसकी पेमेंट करी, यहाँ पे लिखा मैंने टू कैश अकाउंट लोन और क्रेडिटर दस लाख और बीस लाख, और इसकी पेमेंट होने के बाद रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर कुछ नहीं बचा तो रियलाइजेशन अकाउंट हो गया क्लोज। सर क्लोज होने के बाद प्रॉफिट आ रहा है या लॉस, मैं देखता हूँ डेबिट साइड का टोटल पचास, पच्चीस, सेवेंटी फाइव और तीस, और डेबिट साइड का साफ दिख रहा है डेबिट साइड का टोटल क्रेडिट साइड से ज़्यादा है तो यहाँ पे लॉस हो रहा है। इनकी P S R one is to one is to one है तो लॉस कितने का हो रहा है, कैलकुलेटर पर आप जल्दी से सॉल्व करो। मैं यहाँ पे वैसे तो ये मुँह ज़बानी सॉल्व हो रहा है मेरे से, मैं करके देखता हूँ। सर ये आ रहा है साठ लाख का लॉस। ये लॉस ये तीनों one is to one is to one के अंदर शेयर करेंगे, हाँ सर करेंगे, तो बीस बीस लाख तीनों पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट के अंदर मैंने ट्रांसफर कर दिया। ये एंट्री रियलाइजेशन अकाउंट वाली फटाफट से इन पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट के अंदर डाल दूँ, हाँ सर डाल दो। अभी तक मैंने आपको नहीं बताया कि इनको पेमेंट करने के लिए पैसा कहाँ से आया, बस अभी बताने वाला हूँ। ये एंट्री मैंने डाली पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के, ये एंट्री मैंने डाली पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के अंदर रियलाइजेशन अकाउंट। ये किस चीज़ की एंट्री है, लॉस की, बीस लाख बीस लाख बीस लाख तीनों पार्टनर का लॉस। कोर्ट ने क्या कहा, जो जज बैठा था जो इन लोगों की भीड़ से दुखी था, उसने कहा जो भी आपका रियलाइजेशन अकाउंट पे लॉस होगा इनको पेमेंट करने के बाद, इनको इनको क्रेडिटर जितने भी लाइबिलिटी हैं, क्रेडिटर हो गया, लोन हो गया, इन सब की पेमेंट करने के बाद जितना भी आपको रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर लॉस होगा उस लॉस को आप कैश में लेके आओगे। सर कौन कौन लेके आएगा? देखो डब्ल्यू तो इंसॉल्वेंट है, उससे हम पैसा नहीं मंगा सकते, ये बात तो हमको मतलब जब भी पैसे मंगाने की बात आए डब्ल्यू हो गया साइड, पैसा कौन लेके आएगा, जी और एम। इस केस के अंदर लॉस कितना हुआ है, बीस लाख और बीस लाख जी और एम को, डब्ल्यू को बीस लाख का हुआ है लेकिन वो पैसा नहीं लेके आएगा। कोर्ट ने कहा, मतलब वो जो जज बैठा था वहां पे, उसने कहा कि आप ये जो रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर लॉस हुआ है ये लेके आओ कैश के अंदर। सर कैश के अंदर क्यों मंगाया, बिजनेस के अंदर पैसा ही नहीं है क्रेडिटर और ये जो लोन है और कितनी भी लाइबिलिटी हो सकती है उनको पे करने के लिए। उस वो जो भीड़ कोर्ट के अंदर यहाँ पे लगी हुई थी, इस भीड़ को हटाने के लिए जज ने कहा जितना रियलाइजेशन अकाउंट का लॉस आया है वो आप कैश के अंदर लेके आओ, तुम दोनों का फैसला मैं बाद में करूंगा, पहले इस भीड़ को कम करता हूँ।
लॉजिकल है? हाँ सर लॉजिकल है। लॉजिकल इसलिए है क्योंकि भीड़ ज़्यादा लग रही है, जज ने कहा कि आप पैसा लाओ, बाकी आपका फैसला हम बाद में करेंगे कि आपको लॉस में कितना पैसा क्या लेके आना है। तो सर ये कैश, कैश के अंदर पैसा लेके आएंगे, तो मैं यहाँ पे एंट्री करता हूँ, इनके कैपिटल अकाउंट में एंट्री क्या होगी, कैश आएगा तो कैश अकाउंट डेबिट, और लेके कौन कौन आ रहा है, जी और एम, तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। पहले कैपिटल अकाउंट के अंदर ही पोस्ट कर देता हूँ ये वाली एंट्री, टू कैश अकाउंट 20 लाख और 20 लाख। देखो 40 लाख रुपए कैश के अंदर आ गए। अगर मैं इसकी एंट्री कैश अकाउंट के अंदर जाके करूँ तो जी कैपिटल अकाउंट, जी का कैपिटल अकाउंट यहाँ पे आ जाएगा डेबिट साइड में, और एम लेके आए पैसे, तो सर एम का भी लिख दो, कितना अमाउंट 20 लाख और 20 लाख। अब आप देखो तो ये जो हमने पे करा है रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर 20 लाख और 10 लाख टोटल मिला के 30 लाख, इसको पे करने के पैसे कैश अकाउंट के अंदर आ गए हैं। तो सर आपने तो रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर पहले ही एंट्री कर दी थी। रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर पहले एंट्री इसलिए करी ताकि मेरे को पता चले रियलाइजेशन पे लॉस कितना हो रहा है और उस लॉस को मेरे को कैश में पार्टनर से मंगाना था। तो ये एंट्री एक के बाद एक लगातार 3 एंट्री है, तो इसको आप आगे पीछे करो कैसे भी करो, आपकी मर्जी है। अभी तक लॉजिकल सब कुछ चल रहा है, समझ में आ रहा है? हाँ सर समझ में तो आ रहा है। तो यहाँ पे मैंने लिखा रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर 30 लाख रुपए इनको पे कर दिए, ठीक है। कैश अकाउंट के अंदर मैंने लिखा बाय, यहाँ पे कैश अकाउंट के अंदर मैंने लिखा बाय रियलाइजेशन अकाउंट 30 लाख रुपए मैंने इनको पे कर दिए, ठीक है। हाँ सर ठीक है। लेकिन लड़ाई अभी भी खत्म नहीं हुई, कोर्ट के अंदर वापस पहुंचे तो ये जो भीड़ है इसका तो फैसला हो गया, लेकिन ये जो यहाँ पे खड़ा हुआ है जी और यहाँ पे खड़ा हुआ है एम, इनका फैसला अभी तक नहीं हुआ। तो इनके फैसले के लिए कोर्ट क्या कहता है, कोर्ट कहता है तुम मेरे को बताओ तुमको कितना लॉस हुआ है। तो कोर्ट कहता है आप मेरे को बताओ, मतलब कोर्ट, मैं जहाँ भी कोर्ट कहूँ मतलब ये जो जज यहाँ पे टेंशन में बैठे हैं, ये जज साहब कह रहे हैं कि आप बताओ आपको कितना लॉस हुआ है। सर लॉस क्या, अभी बताता हूँ लॉस कितना हुआ है। आपको लॉस हुआ है पता है कितना, अगर डब्ल्यू पैसे लेके आता तो क्या डब्ल्यू पैसे लेके आ जाता, लॉस तो टोटल 5 लाख का हुआ है, है ना। लेकिन अगर डब्ल्यू पैसे लेके आता तो ये लड़ाई ही नहीं होती। तो ये जो लड़ाई हो रही है और ये जो लॉस हो रहा है ये सब हो रहा है इस वजह से क्योंकि डब्ल्यू हुआ है इंसॉल्वेंट। तो सर लॉस कितना, देखो डब्ल्यू की कैपिटल में सिर्फ 10 लाख रुपए क्रेडिट साइड है, लेकिन 20 लाख रुपए उसके डेबिट साइड है, यानी कि टोटल 10 लाख का जो बैलेंसिंग फिगर है, कौन सा फिगर, बैलेंसिंग फिगर कैसे आ रहा है, देखो डब्ल्यू में, डब्ल्यू ने बिजनेस के अंदर अभी तक 10 लाख रुपए दिए हैं, डब्ल्यू ने बिजनेस के अंदर अभी तक 10 लाख रुपए दिए हैं जो कि क्रेडिट साइड पे दिख रहे हैं उसके क्रेडिट अकाउंट में, लेकिन 20 लाख रुपए उस, उसके डेबिट साइड में दिख रहे हैं। टोटल मिला के 10 लाख का लॉस है। मतलब इस, अगर इस सिचुएशन पे देखूं मैं तो डब्ल्यू को 10 लाख रुपए घर से लाने चाहिए, लेकिन क्योंकि वो इंसॉल्वेंट हो गया है तो वो नहीं लेके आ पाएगा। तो ये जो 10 लाख है ना, ये इसको आप लॉस नहीं कहोगे। जज ने कहा बेटा ये आपका लॉस नहीं है। किससे कह रहा है बेटा आप, ये आपका लॉस नहीं है, जी और एम से कह रहा है ये आपका लॉस नहीं है, ये लॉस आपको इसलिए हुआ है क्योंकि डब्ल्यू हो गया है इंसॉल्वेंट, और इसको आप कहोगे लॉस ड्यू टू insolvency.
ये नॉर्मल लॉस जो आप प्रॉफिट शेयरिंग रेशो के अंदर बांटते हो ये वो लॉस नहीं है, ये ये लॉस है loss due to insolvency, partner insolvent हो गया इसलिए। और ये जो लॉस है ये कैपिटल नेचर का लॉस है, बार बार बिजनेस के अंदर नहीं होता। इसलिए जज ने कहा कि आप इस लॉस को बियर करोगे capital on the date of dissolution की रेशो में। सर ये क्या बोल दिया आपने जल्दी जल्दी, जिस डेट पे डिसोल्यूशन हुई है उस डेट पे आपकी कितनी कैपिटल है वो कैपिटल निकाल लो और उस रेशो के अंदर इस लॉस को आपको बियर करना पड़ेगा। सर बियर कौन करेगा? डब्ल्यू तो इंसॉल्वेंट हो गया तो उससे तो आप कुछ कर नहीं सकते, लेकिन ये जो जी और एम है ये सॉल्वेंट है, तो जो डब्ल्यू के हिस्से का लॉस है जो डब्ल्यू घर से नहीं लेके आ पाएगा वो लॉस इन दोनों को जी और एम को बियर करना पड़ेगा। किस रेशो में? Sir capital on the date of dissolution, जिस डेट पे डिसोल्यूशन हुआ उस डेट की कैपिटल पे। सर आप सीधा क्यों नहीं कहते कैपिटल, आप ये बार बार क्यों कह रहे हो capital on the date of dissolution? Capital on the date of dissolution का मतलब जज ने बताया, क्या बताया कि जो आपकी कैपिटल के अंदर बैलेंस दिख रहा है क्रेडिट साइड पे या डेबिट साइड पे, वो है ना, जो भी कैपिटल के अंदर बैलेंस दिख रहा है वो, लेकिन आपके कुछ एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट जैसे कि जनरल रिजर्व, रिवैल्यूएशन रिजर्व, कितने भी रिजर्व बैलेंस शीट के अंदर हो सकते हैं, उन सबको आपको अपने कैपिटल अकाउंट से एडजस्ट कर लेना है। कुछ डेबिट साइड के अंदर लॉस भी हो सकते हैं, हो सकता है आपने कोई अकाउंटिंग के अंदर गलती करी हो तो उसको ठीक करना पड़ेगा। मतलब जिस डेट पर डिसोल्यूशन हुआ है उस, अगर इस डेट पर डिसोल्यूशन है तो इस डेट से पहले की सारी एडजस्टमेंट को आपको इनके कैपिटल अकाउंट से एडजस्ट करना है और उस एडजस्टमेंट के बाद जो कैपिटल आएगी उस कैपिटल को बोला जज ने कि यह है capital on the date of dissolution, जिस डेट पर डिसोल्यूशन हुआ ये उस डेट की कैपिटल है और इसकी कैपिटल के रेशो के अंदर आप insolvency का लॉस बियर करोगे। Sir capital on the date of dissolution हमको पता चल गया क्या होता है, और ये जो लॉस इस केस के अंदर कितना है सर 10 लाख का, तो ये जो 10 लाख का ये जो लॉस है ये कौन बियर करेगा, जी और एम करेगा। इस कैपिटल के अंदर जो मैंने बैलेंस शीट बनाई थी इसके अंदर कोई भी रिजर्व और सरप्लस कुछ नहीं था, मतलब जो भी इनकी रेशो है 20 लाख और पच-, 25 और 20 है शायद, जो भी है उस रेशो के अंदर ये बियर करेंगे। लेकिन जैसे ही जज ने ये फैसला सुनाया, कुछ पार्टनर कह सकते हैं सर हम देखो इस केस के अंदर दो ही पार्टनर है, अगर रियल, रियल लाइफ में ले कोई पार्टनर कहेगा सर मैं तो बहुत गरीब हूँ, मैंने बिजनेस के अंदर पहले ही सिर्फ 1 लाख ही रुपए लगाया था, मतलब। तो जज ने क्या कहा कि आपको ये जो insolvency लॉस है, रियलाइजेशन लॉस नहीं, रियलाइजेशन अकाउंट पे जो लॉस है वो लॉस नहीं, ये जो insolvency की वजह से लॉस हुआ है ये सिर्फ वही पार्टनर बियर करेंगे जिनकी कैपिटल अकाउंट का बैलेंस क्रेडिट बैलेंस होगा। सर क्रेडिट बैलेंस कौन सा वाला? बेटा ये क्रेडिट बैलेंस हमेशा तभी आएगा जब आप सब चीज़ को एडजस्ट करोगे, मतलब आपको रेशो के लिए आप कैपिटल निकालोगे। जैसे आपने ऊपर लिखा, सबसे पहले आपने लिखा ये मेरी बैलेंस शीट के अंदर कैपिटल है, उसके अंदर आपने सारे रिजर्व को ऐड कर दिया और कोई लॉस था उसको माइनस कर दिया, फिर जो कैपिटल आई अगर वो कैपिटल क्रेडिट हुई तभी आपको लॉस लेके आना है घर से, नहीं तो आपको लॉस बेयर करने की ज़रूरत नहीं है। मतलब क्या हुआ सर, इसका सारांश क्या निकला कि रियलाइजेशन अकाउंट का जो लॉस है वो तो इंसॉल्वेंट पार्टनर को छोड़ के सारे ही पार्टनर घर से कैश में लेके आएंगे, लेकिन जो insolvency का लॉस है, कैपिटल नेचर का जो लॉस है, वो पार्टनर अपनी कैपिटल रेशियो के अंदर लेके आएंगे, लेकिन वो कैपिटल रेशियो सिर्फ उन्हीं पार्टनर के लेंगे जिनके पास पहले से क्रेडिट कैपिटल हो, जिनकी पहले ही डेबिट है उनसे पैसे हम नहीं लेंगे। समझ में आती है बात? हाँ सर समझ में आती है। तो ये कोर्ट का डिसीजन हो गया। बेटा ये जो मैंने आपको कहानी सुनाई ये सच्ची घटनाओं पर आधारित है, सिर्फ इस बैलेंस शीट की, इस सिर्फ इस बैलेंस शीट को छोड़ के। है सर बैलेंस शीट को छोड़ के क्यों? बैलेंस शीट कुछ और थी रियल लाइफ के अंदर, मैंने सिर्फ यहाँ पे आपको समझाने के लिए छोटी सी बैलेंस शीट ली है। आपको ये नोट नहीं करना सर, आप अभी करवा रहे हो, हमने तो नोट कर लिया। अगर आपने नोट नहीं करा तो ठीक है, आपको ये नोट नहीं करना था, मेरे को पहले बताना चाहिए था लेकिन मैं भूल गया, कोई बात नहीं, नोट कर लिया तो। अब मैं इस क्वेश्चन को पूरा नहीं करवाऊंगा। है सर क्यों नहीं करवाओगे पूरा, ये आपको भी पता चल जाएगा आगे। ये क्वेश्चन मैंने आपको सिर्फ ये समझाने के लिए लिया था कि इंसॉल्वेंट अगर कोई पार्टनर हो जाए तो क्या होता है। बेटा ये जो कहानी मैंने आपको सुनाई थी, मैंने आपको बताया है कि ये रियल लाइफ पे आधारित है, सिर्फ इस बैलेंस शीट को छोड़ के। तो रियल लाइफ में इन पार्टनर के नाम क्या थे? ये जो डब्ल्यू है इसका नाम था विकिंस। विकिंस सर ये कैसा नाम है? अंग्रेज है, फॉरेनर की स्टोरी है मतलब। ये जो जी है इसका नाम था गार्नर। है सर गार्नर, ये तो नाम सुना सुना सा लग रहा है, अगर आपने नहीं सुना है तो ठीक है, सुन लिया तो अभी सुन लो। और ये जो एम है इसका नाम था मूरे, और कई लोग इसको पढ़ते हैं मरे। आपकी जो मन करे आप वो पढ़ो, मैं इसको पढ़ता हूँ मूरे। जब भी मैं बोलूँगा गार्नर और मूरे तो समझ जाना कि मैं इसी एम की बात कर रहा हूँ। इन दोनों के अंदर लड़ाई हुई थी जी और एम के अंदर, मतलब गार्नर और मूरे के अंदर, तो इसके बीच में लग गया वर्सेस गार्नर वर्सेस मूरे, और इस रूल का नाम पड़ गया Garner वर्सेस Murray rule. और जब भी पार्टनर इंसॉल्वेंट होता है तो हम यही रूल फॉलो करते हैं। सर क्या यही हमारा अगला कॉन्सेप्ट था जो हम पढ़ने वाले थे? हाँ यही वो कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था, थोड़ा सा सस्पेंस है इसलिए सस्पेंस बनाया था ताकि आप अच्छे से समझ पाओ। गार्नर वर्सेस Murray Rule क्या रूल है? जी सर ये वो रूल है कि जब पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाता है, पार्टनर अगर इंसॉल्वेंट हो गया तो कैपिटल का लॉस का क्या होगा, रियलाइजेशन अकाउंट के लॉस का क्या होगा, कैश में क्या लेके आएंगे क्या नहीं लेके आएंगे, ये सब इस रूल ने बताया। सर इस रूल ने बस हमको ये बताया है कि insolvency का लॉस कौन पार्टनर कितना बेयर करेगा। उसके बाद जो हम डिसोल्यूशन के अंदर ट्रीटमेंट करते थे वो ट्रीटमेंट सेम रहेगा। मैं आपको एक क्वेश्चन करके अभी दिखाऊंगा। पहले मेरे को आप ये बात बताओ सर ये लड़ाई क्यों हुई? सर इस लड़ाई का सबसे बड़ा कारण था अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अनलिमिटेड लाइबिलिटी क्यों? क्योंकि सर इनको पैसा लेके आना था घर से, अगर इनको घर से पैसा लाना ही नहीं होता तो लड़ाई भी नहीं होती। एग्रीड?
हाँ सर, हम ये मानते हैं, अगर इनको घर से पैसा लेना तो नहीं लाना होता तो लड़ाई किस बात की, जो बिजनेस के अंदर है उसी से एडजस्ट करना तो लड़ाई होती नहीं। तो अनलिमिटेड लायबिलिटी इसका पहला कारण है इनकी लड़ाई होने का और इस रूल के बनने का। और दूसरा कारण है कि partnership डीड के अंदर कोई एग्रीमेंट नहीं था। एग्रीमेंट नहीं था मतलब अगर partnership डीड के अंदर इन्होंने पहले ही लिखा हुआ होता कि इंसॉल्वेंट अगर हो गया तो हम क्या करेंगे, तब भी ये लड़ाई नहीं होती, तब तो partnership डीड फॉलो हो जाती। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर जो लिमिटेड लायबिलिटी partnership हुई, अगर लिमिटेड लायबिलिटी partnership हुई, इसका नाम क्या होता है, एलएलपी। लिमिटेड लायबिलिटी नाम से पता चल रहा है पार्टनर्स की लायबिलिटी लिमिटेड होती है। अनलिमिटेड लायबिलिटी इसके अंदर है नहीं तो लड़ाई का कोई चांस ही नहीं। अगर मतलब एलएलपी होगी तो उस केस के अंदर गार्नर वर्सेस Murray Rule नहीं लगेगा। ठीक है, हाँ सर ठीक है। और ये एग्रीमेंट वाली, एग्रीमेंट अगर partnership डीड के अंदर कुछ लिखा होता तो क्या लड़ाई होती? नहीं सर नहीं होती। इसका मतलब यह है कि अगर partnership डीड के अंदर कोई और ट्रीटमेंट स्पेसिफाइड हो पहले से, किस चीज़ का ट्रीटमेंट, insolvency का, अगर partnership डीड के अंदर पहले से लिखा हो कि अगर पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गया तो हम ये करेंगे, तो आप गार्नर वर्सेस Murray Rule नहीं लगाएंगे, आपको वही partnership डीड फॉलो करनी है। ठीक है, हाँ सर ठीक है। ये partnership डीड वाला तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि partnership डीड के अंदर लिखा है तो वो लॉ को ओवरराइड कर जाता है। ये आपने पार्ट, ये आपने फाउंडेशन में भी पढ़ा होगा, और हम अगर आप सीपीटी से तो सीपीटी में भी पढ़ा होगा, क्योंकि मैं भी सीपीटी से हूँ, मैंने पढ़ा था। तो हम partnership डीड और लॉ के ऊपर ज़्यादा नहीं जाएंगे, मतलब अगर partnership डीड के अंदर कुछ और लिखा हो तो आप उसको मान लेना। ठीक है, हाँ सर ठीक है। सर अगर आपको दिमाग के अंदर नहीं आया तो मैं आपके दिमाग के अंदर एक बार डालना चाहूँगा कि इस लड़ाई का कारण एक और बहुत बड़ा कारण था कि एक ही पार्टनर इंसॉल्वेंट हुआ था, मतलब वो जिस पार्टनर को पैसे नहीं लाने वो तो अलग, बाकी जो बचे उनकी लड़ाई, है ना। हाँ सर बिल्कुल सही कहा आपने, जो बाकी जो बचे उनकी लड़ाई। अगर सारे ही पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाते, मतलब ये जी एम डब्ल्यू तीनों ही इंसॉल्वेंट हो जाते, तो घर से किसी को पैसा लाना ही नहीं होता। लड़ाई किस बात की थी, घर से कौन कितना पैसा लाएगा, मतलब लड़ाई सिर्फ इस बात की थी कि घर से पैसा लेके आना है। अगर सारे ही पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाते हैं तो आप किसी से भी पैसा नहीं मंगा सकते थे। हाँ सर ये सही बात है, किसी से भी पैसा नहीं मंगा सकते थे। तो अगर सारे पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाए तब भी गार्नर वर्सेस Murray Rule नहीं लगेगा। ठीक है, हाँ सर ठीक है। अब इसके बाद क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपने अभी अभी रूल समझा है तो मैं आपको इसके नोट्स लिखवा दूं जो स्टार्टिंग में टेन पेजेस छुड़वाए थे लेक्चर वन के अंदर, मैंने आपको उसके अंदर डिसोल्यूशन के नोट्स लिखवाए थे।
वो पॉइंट नंबर वन था। अब ये पॉइंट नंबर टू डाल के आप लिखेंगे insolvency of partners and applicability of Garner versus Murray rule. ये आपके नोट्स हैं, जब भी आपको रिवाइज करना हो आप ये नोट्स पढ़ेंगे और आपका ये insolvency रिवाइज हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या लिखते हैं, सबसे पहले मैं आपको ये लिखवा देता हूँ कि कब अप्लाई होता है और कब अप्लाई नहीं होता। तीन केस है जिसके अंदर अप्लाई नहीं होता, बाकी सब केस में अप्लाई होता है। सर वो कौन कौन से तीस, तीन केस है मैंने आपको भी बताए हैं। सबसे पहला लिमिटेड लाइबिलिटी partnership होगी तो अप्लाई नहीं होगा, और उसके बाद दूसरा है partnership डीड के अंदर कोई और ट्रीटमेंट होगा तो भी जीत गार्नर, गार्नर तब भी Garner versus Murray rule apply नहीं होगा। और तीसरा है अगर सारे ही पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाएंगे तब भी अप्लाई नहीं होगा। तो मैंने यहाँ पे ये तीन पॉइंट लिख दिए। मैं पहले आपको समझा देता हूँ मैं क्या लिख रहा हूँ, उसके बाद आपको टाइम दूंगा, आप नोट कर लेना। ये बोर्ड यहाँ पे ऐसे ही पॉज रहेगा, आप इसको नोट कर लेना, उसके बाद हम आगे चलेंगे, या तो आप चाहो तो वीडियो पॉज करके नोट कर लेना। पहले मैं जो बोल रहा हूँ आप उसको सुनो। इसके बाद मैंने आपको <coughs> इसके बाद मैंने आपको सिंपल करने के लिए, कॉन्सेप्ट को सिंपल करने के लिए स्टेप्स बना दिए हैं। आप स्टेप्स याद करने की ज़रूरत नहीं है, जो मैंने आपको एग्जांपल दिया है वो आपको याद हो गया है, आप मानो या ना मानो वो एग्जांपल आपको याद हो गया है। बस जो याद हुआ है वही इंग्लिश के अंदर यहाँ पे लिख रहा हूँ, ताकि अगर इन केस आप बाद में पढ़ो तो आपको एग्जाम्पल रिकॉल हो जाए। तो स्टेप नंबर वन, प्रॉफिट और लॉस जो भी रियलाइजेशन के ऊपर होगा वो आपको निकालना है। सर कैसे निकालेंगे, आपको पता है रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर लॉस या प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, डिसोल्यूशन के अंदर आप पहले ही पढ़ चुके हैं, एकदम नॉर्मल है, कोई इसमें साइंस नहीं है गार्नर वर्सेस Murray Rule वाली, अभी तक सब नॉर्मल है। उसके बाद मैंने लिख दिया स्टेप नंबर टू, अगर रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर लॉस हुआ तो वो लॉस पार्टनर में लेके आएंगे कैश के अंदर, यही मैंने यहाँ पे इंग्लिश में लिखा है स्टेप नंबर टू के अंदर, ठीक है। हाँ सर एकदम ठीक है। उसके बाद हमने यही करा था, लॉस मंगवाया था पार्टनर से। उसके बाद हमने क्या करा था, उसके बाद लॉस ड्यू टू insolvency निकाला था, तो मैंने यही लिखा है सब। उसके बाद निकालो लॉस ड्यू टू insolvency, और ब्रैकेट में मैंने लिखा है simply it is the balancing figure in the insolvent partners capital account. अगर आपको दिक्कत हुई समझने में, वैसे दिक्कत नहीं होगी, बहुत ईजी है। अगर फिर भी अगर आपको, क्योंकि एग्जाम के अंदर क्या होता है, हाथ रुकना नहीं चाहिए, हाथ रुक जाता है तो पेपर छूट जाता है। तो आप क्या करेंगे, इतना दिमाग लगाना नहीं है एग्जाम के अंदर, सिर्फ जो पार्टनर इंसॉल्वेंट हुआ है उसका बैलेंसिंग फिगर ही पार्टनर्स, उसका बैलेंसिंग फिगर ही लॉस ड्यू टू insolvency होगा, ठीक है। हाँ सर एकदम ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, loss due to insolvency partner कैसे बॉन्ड करेंगे। सर कैपिटल अकाउंट के अंदर आपने एक बात तो बताई नहीं, कैपिटल अकाउंट अगर फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट दो तरीके के होते हैं, फिक्स्ड और फ्लक्चुएटिंग। बेटा मैंने आप अज्यूम करा है कि आपको पता है फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट क्या होते हैं। मैं ऊपर ऊपर से बता देता हूँ क्या होते हैं। फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट होता है जिसके अंदर दो कैपिटल अकाउंट मेंटेन करते हैं, एक कैपिटल अकाउंट और एक दूसरा होता है करंट अकाउंट। कैपिटल अकाउंट के अंदर सिर्फ तभी चेंज होता है जब एडिशनल कैपिटल आती है या कैपिटल विड्रॉ होती है, और करंट कैपिटल अकाउंट के अंदर बाकी सारी ट्रांजेक्शन जैसे कि ड्राइंग्स, पार्टनर की salary, interest on drawings, interest on capital, जो सब बाकी एडजस्टमेंट होती है वो फिक्स्ड कैपिटल से होती है। अगर फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट होगी तो लड़ाई ही नहीं, दो कैपिटल है, कैपिटल एक करंट वाली और एक फिक्स्ड वाली, तो आप फिक्स्ड कैपिटल के अंदर बॉर्न करेंगे रेशो, लेकिन फ्लक्चुएटिंग कैपिटल होगी तभी आपको दिक्कत होगी निकालने वाली। कौन सी कौन सी दिक्कत सर? वो जो हम निकालते हैं लॉस ऑन, वो जो हम निकालते हैं capital on the date of dissolution. देखो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, in case of fixed capital account use fixed capital ratio. Fixed capital account तीनों का हमेशा क्रेडिट ही होता है, <coughs> नहीं सर ऐसा ज़रूरी नहीं है, डेबिट भी हो सकता है। तो जो भी होगा वो आप देख लेना क्वेश्चन के अंदर। अगर फिक्स्ड अगर फिक्स्ड कैपिटल मेंटेन कर रहा है तो आप फिक्स्ड कैपिटल का रेशियो निकाल लेना, कोई झंझट करने की जरूरत नहीं है। और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल हो तो, तो आप कौन सा रेशियो यूज़ करेंगे, capital on the date of dissolution. देखो मैंने यहाँ पे ये लिखा है, in case of fluctuating capital account use capital on the date of dissolution ratio. तीन जितने भी पार्टनर होंगे उनकी रेशियो निकाल लेना, उनकी capital on the date of dissolution का रेशियो निकाल लेना, और उस रेशियो में जो insolvency का लॉस हो, जैसे हमारे केस में दस लाख था और क्वेश्चन होगा तो उसके अंदर कुछ और होगा, उसको इस रेशियो में डिवाइड करके आप उसको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के अंदर बांट देना। उसके बाद मैंने स्टेप नंबर फोर लिखने से पहले मैं आपको लिखवा देता हूँ कि capital on the date of dissolution कैसे निकालेंगे। वैसे आपको पता है कैसे निकालते हैं, फिर भी मैं यहाँ पे लिखवा देता हूँ ताकि आप कंफ्यूजन ना रहे। सबसे पहले जो बैलेंसिंग फिगर आपको बैलेंस शीट के अंदर ये दी है वो लिख लेंगे, हाँ सर लिख लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, प्लस कर लेना या फिर माइनस, जो भी होगा, रेक्टिफिकेशन ऑफ, कोई भी रेक्टिफिकेशन हो, कोई भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट हो, कोई भी एक्यूमुलेटेड लॉस हो। अगर प्रॉफिट हो तो ऑब्वियस सी बात है कैपिटल के अंदर ऐड होगा, और लॉस हुआ तो ऑब्वियस सी बात है कैपिटल के अंदर से माइनस होगा। और ये जो रेक्टिफिकेशन है कुछ भी हो सकती है, अगर अकाउंटिंग के अंदर कोई गलती करी उसका इम्पैक्ट पड़ेगा प्रॉफिट और लॉस के ऊपर। बेटा रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स क्वेश्चन के अंदर आएगी, वो मैं आपको दिखाऊंगा भी, फिर भी मैं आपको भी थोड़ा सा समझा देता हूँ। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स मतलब जैसे क्रेडिटर है, क्रेडिटर ने कुछ पेमेंट करी, आपने रिकॉर्ड नहीं करा, तो ये गलती हो गई, आपको उस गलती को ठीक करना है और उसका प्रॉफिट के ऊपर जो भी इम्पैक्ट होता है वो पार्टनर कैपिटल अकाउंट के अंदर चार्ज करना है, तो उसके बाद ही आपको कैपिटल निकालनी है। तो प्लस माइनस मैंने लिखा rectification of rectification accumulated profit और लॉसेस। इसके बाद मैं माइनस करूंगा इसके अंदर ड्राइंग्स अगर कुछ पार्टनर्स ने करी हैं वो, और इन सबको एडजस्ट करने के बाद आपकी जो कैपिटल आएगी वही होती है capital on the date of dissolution. ये मैंने आपको पहले भी समझाया है, मतलब इसको समझाने की कुछ ज़्यादा खास ज़रूरत नहीं है, आपको देख के पता चल रहा है कि ये कौन सी वाली कैपिटल है। लॉजिकल भी यही है कि जिस डेट पे डिसोल्यूशन है उस डेट तक की सारी एडजस्टमेंट आप करो। जैसे कुछ जनरल रिजर्व बुक के अंदर दे रखा है और आप उसको कैपिटल के अंदर एडजस्ट नहीं कर रहे, तो बेटा ये इलॉजिकल है, आप एडजस्ट क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि जैसे डिसोल्यूशन इस डेट पे हुई और इसी डेट पे जनरल रिजर्व भी है, लेकिन ये जनरल रिजर्व पिछले जो पार्टनर्स के एफर्ट हैं उसको लगा के कमाया गया है, तो ये पार्टनर को, पार्टनर कैपिटल को मिलना चाहिए, इसलिए मैंने ऐसे लिखा है। और इसलिए ही लॉजिकल है, जज ने भी इसलिए यही कहा था कि आप capital on the date of dissolution ratio लेंगे। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्टेप नंबर फोर के अंदर, यहाँ पे सिर्फ आपको क्रेडिट कैपिटल रेशो ही लेना है।
अभी तक अगर आपको कुछ समझ नहीं आया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैं अभी क्वेश्चन के अंदर समझाऊंगा और वो भी वाला क्वेश्चन लूँगा जिसके अंदर डेबिट कैपिटल भी हो और क्रेडिट कैपिटल भी हो। अब चलते हैं आगे स्टेप नंबर फाइव। यहाँ पे हो चुका है गार्नर वर्सेस Murray Rule ख़त्म, मतलब insolvency का लॉस था वो भी गया, रियलाइजेशन लॉस का था वो भी गया, ऊपर लिख दिया मैंने स्टेप के अंदर कि क्या करना है। बाकी इसके बाद आपको नॉर्मल जो आपके स्टेप होते हैं किसके अंदर, डिसोल्यूशन के अंदर, वैसे ही आपको सारी बुक क्लोज करनी है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्लोज कैश अकाउंट, मतलब या दोबारा लिखने की जरूरत तो नहीं है, डिसोल्यूशन के अंदर स्टेप लिखवा रखे हैं, अब यहाँ पे लिख के क्या फ़ायदा। तो आप यहाँ पे मैंने लिख दिया जैसे आप डिसोल्यूशन में करते थे वैसे ही आप कर लेना। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ close cash account and partners capital account in the same manner as discussed earlier, जो मैंने आपको लेक्चर वन के अंदर समझाया था। तो यहाँ पे गार्नर वर्सेस Murray Rule का कॉन्सेप्ट जो था वो ख़त्म हुआ। अगर आपको वीडियो यहाँ से स्किप करनी है तो स्किप नहीं करना, क्वेश्चन समझाने वाला हूँ। कई बच्चे क्या करते हैं, कॉन्सेप्ट समझ लिया अब हम क्वेश्चन खुद करेंगे, एक क्वेश्चन मेरे साथ कर लो, उसके बाद आप सारे क्वेश्चन खुद बना लोगे। जैसे लेक्चर वन के अंदर बहुत स्लो स्लो धीरे धीरे समझाया था, वो धीरे धीरे समझाने का मकसद यही था कि आप उसके बाद जो भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे वो आपका क्वेश्चन बन जाएगा। अगर आपने करा है तो आपको ये बात पता होगी। इससे पहले मैंने ए एस ट्वेंटी टू डाला था तो मेरे किसी एक फ्रेंड ने भी देखा था ए एस ट्वेंटी टू। मैं भी अभी CA नहीं हूँ, मैं एक स्टूडेंट ही हूँ आपकी तरह। और जब मैंने ए एस ट्वेंटी टू की वीडियो डाली थी तो लेक्चर वन और लेक्चर टू मैंने दो लेक्चर डाले थे। लेक्चर वन के अंदर मैंने सारे कॉन्सेप्ट पढ़ाए थे और लेक्चर टू के अंदर मैंने सिर्फ क्वेश्चन लिए थे। तो जब मैंने लेक्चर वन डाला था और उसके बाद लेक्चर टू भी दो तीन दिन के अंदर ही डाल दिया था, तो मेरे पास मेरे एक दोस्त का फ़ोन आया था, उसने कहा कि मैंने लेक्चर वन देखा और मेरे सारे क्वेश्चन बुक के हो गए। ऐसा कई बच्चे कर लेते हैं कि कॉन्सेप्ट पढ़ा उनके क्वेश्चन हो गए, बहुत अच्छा माइंड होता है, लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि वो लोग फंस भी जाते हैं बीच में। सर फंस जाते हैं, मतलब फंसने का मतलब यह है कि कोई क्वेश्चन ऐसा आ गया जो कॉन्सेप्ट में पढ़ाया ही नहीं गया था, या फिर कोई क्वेश्चन ऐसा आ गया जो कॉन्सेप्ट में तो पढ़ाया था लेकिन उसके अंदर आपको प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट अप्लाई करने थे, या फिर ऐसा कुछ, मतलब कोई क्वेश्चन होता है ना जैसे आप जब आप टेंथ में होते होंगे तो एन सी ई आर टी आप पूरी करते थे, उसके बाद भी आर डी शर्मा के अंदर कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाता था जो आप नहीं कर पाते थे। सेम टू सेम वही है, आपने कॉन्सेप्ट कर लिया, बहुत अच्छी बात है, क्वेश्चन अभी बनाओगे तो अभी भी बन जाएगा, लेकिन एक क्वेश्चन मेरे साथ कर लो, आपका ही फायदा होगा। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, ये बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा ये क्वेश्चन। Insolvency इस क्वेश्चन को करने के बाद आपको बहुत हद तक समझ में आ जाएगा, और मैं कोशिश करूँगा कि मैं इसके एक दो क्वेश्चन और लूँ अगले लेक्चर्स के अंदर। पहले ये क्वेश्चन करते हैं A B C and D. अगर आपको मेरे ऐसे पढ़ने में दिक्कत होती है, मतलब ये डायलॉग मैंने लेक्चर वन के अंदर भी बोला था, अगर आपको ऐसे पढ़ने में दिक्कत होती है वीडियो पॉज करके आप इसको पढ़ लो क्वेश्चन को, और मेरे साथ पढ़ना चाहता हो तो मेरे साथ पढ़ लो। मैं क्वेश्चन पहले पूरा पढ़ूंगा, उसके बाद ही क्वेश्चन अटैम्प्ट करूँगा।
तो ये पार्टनर्स है A B C and D, sharing profit and sharing profit in the ratio of four three two one, चार तीन दो एक, four is to three is to two is to one इनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है। तो चलते हैं इसमें आगे क्वेश्चन के अंदर क्या है। Decided to dissolve their partnership on thirty first March two thousand and twenty. ICAI study material का क्वेश्चन है, डेट मैंने अमेंड कर दी है इकतीस मार्च दो हज़ार बीस, क्योंकि एग्जाम के अंदर जो लेटेस्ट ईयर चल रहा था उसी का क्वेश्चन आता है। When the balance sheet when their balance sheet was as under, balance sheet दी है, लाइबिलिटीज के अंदर क्रेडिटर्स है, एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड है और कैपिटल अकाउंट है। एसेट के अंदर stock, prepaid expense, plant and machinery, patents, C का कैपिटल और डी का कैपिटल। देखो ए और बी का कैपिटल अकाउंट लाइबिलिटी साइड के अंदर दे रखा है और सी और डी का डेबिट साइड के अंदर दे रखा है एसेट साइड के अंदर, यानी कि दो का कैपिटल बैलेंस क्रेडिट है और दो का कैपिटल बैलेंस डेबिट है। उसके बाद है डेटर्स और फिर है बैंक अकाउंट, जितना भी अमाउंट है उनका वो है। नीचे तीन एडजस्टमेंट है। Following information is given to you, one of the creditor took some of the patents. कहता है क्रेडिटर को सेटल करने गए थे लेकिन उसने कुछ पेटेंट्स ले लिए और पेटेंट्स की बुक वैल्यू थी पाँच हज़ार, लेकिन उसने लिए हैं बत्तीस सौ पे। Book value was five thousand at a valuation of three three thousand two hundred. इसका मतलब ये जो पेटेंट्स हैं इनको हमने बुक में फाइव थाउजेंड पे दिखाया हुआ था, लेकिन उसने कहा कि ये मेरे लिए पाँच हज़ार के नहीं सिर्फ बत्तीस सौ के हैं, तो मैं इसको बत्तीस सौ पे ही टेक ओवर करूँगा। मतलब क्या, मतलब क्रेडिटर के अंदर से बत्तीस सौ रुपये हट जाएंगे किस चीज़ के, उसने बत्तीस सौ के पेटेंट ले लिए, बाकी जो बचा वो अलग। और कहता है balance of the creditor were paid a discount of four hundred, were paid at a discount of four hundred. मतलब क्या कहता है, कहता है कि जो बाकी के बचे हुए क्रेडिटर हुए, एक ने तो पेटेंट लिए, बाकी के जो बचे हुए उन्होंने टोटल मिलाकर चार सौ रुपये का डिस्काउंट दिया और बाकी हमने उनको पे कर दिया। हाँ सर ठीक है, पे कर दिया। बहुत ईजी लैंग्वेज है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। उसके बाद पॉइंट नंबर टू है, there was a joint life policy of rupees twenty thousand not mention in the balance sheet. Balance sheet के अंदर एक J L P joint life policy, joint life policy क्या होती है, जो पार्टनर्स होते हैं कैपिटल, वो जो पार्टनर्स होते हैं फर्म के अंदर, उन जो भी तीन तीनों चारों पार्टनर हैं, इसके अंदर चार पार्टनर हैं, उनके नाम पे एक लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ले लेते हैं, उसको बोलते हैं जॉइंट लाइफ पॉलिसी। और अक्सर ऐसा होता है कि जॉइंट लाइफ पॉलिसी या तो मैच्योरिटी तक लगाई जाती है, लेकिन अगर उससे पहले डिजोल्यूशन हो जाए तो उससे पहले से मैच्योर कर ली जाती है। मतलब जॉइंट लाइफ पॉलिसी आपने फाउंडेशन में पढ़ा होगा या फिर सीबीटी में पढ़ा होगा, बहुत ईजी है, इसको आप डेटर की तरह ट्रीट करना। हाँ सर ठीक है। उसके बाद है remaining asset were realise at the following values. Debtor हैं दस हज़ार आठ सौ के, जो एसेट है उनको कि, किस वैल्यू पर रियलाइज करा ये बता रहा है। Ten thousand eight hundred debtor, stock, plant and machinery, patent sixty percent of their book values. Patents की भी दे रखी है। पेटेंट्स के अंदर ऊपर भी एक एडजस्टमेंट थी पॉइंट नंबर वन में, और पॉइंट नंबर थ्री के अंदर भी पेटेंट्स की सिक्सटी परसेंट बुक वैल्यू है। और रियलाइजेशन एक्सपेंस पंद्रह सौ रुपये के हैं।
ठीक है, क्वेश्चन तो इजी लग रहा है देखने के अंदर। इंसॉल्वेंट कौन हुआ इसके अंदर? D became insolvent and dividend of 25 पैसे इन अ रुपी। 25 पैसे इन अ रुपी का क्या मतलब सर? 25% जो भी इससे पैसा लेना होगा उसका 25% हमको मिल जाएगा। मतलब क्या, जो भी इसके कैपिटल अकाउंट के अंदर बैलेंसिंग फिगर होगी उसका 25% कर लेंगे, वो तो ये लेके आएगा घर से कैश में, बाकी जो बचेगा वो लॉस ऑन insolvency होगा। ठीक है ना, मैंने आपको पहले ही बताया था 80 पैसे इन अ रुपी था एग्जाम्पल के अंदर, ये वही चीज़ है सेम टू सेम 25% रियलाइज हो गया, बाकी का रियलाइज नहीं हो पाएगा इससे। उसके बाद कहता है प्रिपेयर नेसेसरी लेजर अकाउंट्स। कौन कौन से लेजर अकाउंट बोला है, नहीं बोला, हमको पता है कौन कौन से बनाने हैं। सबसे पहले रियलाइजेशन अकाउंट बनेगा, ये देखो मैंने यहाँ पे बनाया रियलाइजेशन अकाउंट, ठीक है, हाँ सर ठीक है। इसके बाद मैं बनाऊंगा bank account, partners capital account बनाता हूँ। कितने पार्टनर हैं? चार, तो चार कॉलम इसके अंदर बनेंगे। ये देखो मैंने चार कॉलम बनाए। पार्टनर के नाम क्या है? ए बी सी डी है सर, तो यहाँ पे देखो मैं लिखता हूँ यहाँ पे ए बी सी डी, ठीक है, हाँ सर। अब सबसे पहले क्या करते हैं हम, बैलेंस शीट ख़त्म करते हैं, तो करते हैं इसको रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर ट्रांसफर। सबसे पहले लाइबिलिटी साइड से चलते हैं। लाइबिलिटी साइड के अंदर क्या क्या है, क्रेडिटर्स हैं और एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड है। तो क्या करते हैं, क्रेडिटर्स लिखा मैंने यहाँ पे और एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड, कितना अमाउंट है इसका सर, 6300। तो क्रेडिट साइड के अंदर देखें ये तो हो गया। इसके बाद ये कैपिटल अकाउंट बचे हैं 40,000 और 20,000, और इसको पोस्ट करता हूँ जाके, लेकिन सी और डी का डेबिट बैलेंस है कितना है 3200 और 8415। तो चारों का कैपिटल अकाउंट जाके बैलेंस कैपिटल अकाउंट के अंदर पोस्ट करता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, जिनका क्रेडिट बैलेंस है क्रेडिट साइड पर आ जाएगा 40,000 और 20,000, और जो सी और डी है इनका कितना बैलेंस है, डेबिट बैलेंस कितना अमाउंट है सर, एक का three two one three two double zero और एक का 8415। उसके बाद क्या बोलता है, एसेट को हमको ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। कौन कौन से एसेट है, स्टॉक है, यहाँ पे मैं देखता हूँ बैलेंस शीट के अंदर से देख देख के जल्दी जल्दी देख रहा हूँ, तो आपको इसमें पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। ये क्या हो रहा है सर, एसेट को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर, सिर्फ कॉपी पेस्ट करना है, यहाँ पे देख के मैं करता हूँ जल्दी जल्दी। Stock, prepaid expense, plant and machinery, patent, debtors, कितना अमाउंट है पच्चीस दो सौ, eight hundred, twenty thousand, patents की वैल्यू है 8000 और डेटर्स है 15,850। सारे लिख दिया मैंने, सारे बैलेंस कॉपी पेस्ट कर दिए। इसके बाद क्या है, बैंक अकाउंट का बैलेंस 535 को भी क्रेडिट फॉरवर्ड करता हूँ बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 535। अब पॉइंट नंबर 1 पे अगर मैं आऊँ तो ये कहता है one of the creditor took sum of the patent whose book value was 5000 at a valuation of 3200 at and balance creditor were paid at discount of 400. Point number 1 मैंने पढ़ा है, क्या क्या कहता है इसके अंदर। इसके अंदर मतलब नॉर्मली बात यह है कि क्रेडिटर के अंदर थोड़ी सी एडजस्टमेंट है, इस एडजस्टमेंट को मेरे को वर्किंग नोट के अंदर, बेटा आप मुँह ज़बानी कर सकते हो, क्रेडिटर में बत्तीस सौ पे लिया है, पंद्रह हज़ार सात सौ क्रेडिटर के बुक वैल्यू, उसमें से बत्तीस सौ माइनस करा तो कितना आया, जो भी अमाउंट आया उसके अंदर से चार सौ रुपये बाकी ने डिस्काउंट दिए हैं वो निकाले। लेकिन एग्जाम में आपको ऐसे नहीं करना है, क्वेश्चन जितना आसान होता है बच्चे के उस उतने ही ज़्यादा नंबर कटते हैं। सर क्यों करते हैं? क्योंकि उसकी बहुत सारी कैलकुलेशन ओरली हो जाती है, तो आपको इसको ओरली नहीं करना, लिख के दिखाना है। तो मैं यहाँ पे वर्किंग नोट वन बनाऊंगा और इसके अंदर दिखाऊंगा कि कितने पैसा उनको बैंक से पे करा, कितना उन्होंने पेटेंट लिया, और ये सब वर्किंग नोट वन के अंदर मैं दिखाऊंगा। तो मैंने यहाँ पे वर्किंग नोट वन बनाया, पेमेंट टू क्रेडिटर्स। आपको मैंने लेक्चर वन के अंदर ही बताया था, जब मैंने फर्स्ट क्लास ली थी तो मैंने आपको बताया था तीनों अकाउंट एक साथ बनाने हैं, तो मैंने तीनों अकाउंट एक साथ बनाए हैं। उसके नीचे आप वर्किंग नोट बनाएंगे। Working note one payment to creditors, कितनी पेमेंट करनी है, पहले तो मैं देखता हूँ book value as per balance sheet कितनी वैल्यू है, पंद्रह हज़ार सात सौ की, ठीक है, फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। उसके अंदर से पेटेंट्स कितने हैं सर, बुक वैल्यू तो फाइव थाउजेंड की थी, लेकिन उसने कहा है कि मैं इसको थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड ही मानूंगा, मतलब उसकी मार्केट वैल्यू थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड अगर हुई या नहीं हुई उससे कोई लेना नहीं, उसने बत्तीस सौ पे लिया है तो हम थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड ही लेंगे यहाँ पे। तो इसके अंदर से पेटेंट्स थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड मैं यहाँ से माइनस करता हूँ, क्योंकि पेटेंट्स की वैल्यू तो इसके अंदर से हट जाएगी। बाकी जो बचा डिस्काउंट कितने का, फोर हंड्रेड का, तो क्रेडिटर को कितने पैसे बैंक से पे करने पड़े ये मैं आपको माइनस करके फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड माइनस में थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड माइनस में फोर हंड्रेड, कैलकुलेटर पे जल्दी से सॉल्व करो, कितना अमाउंट होता है बारह हज़ार एक सौ, ट्वेल्व थाउजेंड वन हंड्रेड इसको हमको बैंक अकाउंट से पे करने पड़ेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा बैंक अकाउंट क्रेडिटर, मैं पॉइंट नंबर वन सॉल्व कराया अभी तक और कुछ नहीं करा, तो ये क्रेडिटर का बैलेंस जो भी one twelve thousand one hundred ये मेरे को बैंक से पे करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर टू बैंक अकाउंट कितना twelve thousand one hundred, twelve thousand one hundred, और ये सेम एंट्री मेरे को बैंक अकाउंट के अंदर पोस्ट करनी पड़ेगी। बेटा आपको बीच में भूलना नहीं कि एक एंट्री करिए तो हर एंट्री का डबल इफेक्ट होता है। मैंने रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर पोस्ट करी, अब मैं बैंक अकाउंट के अंदर पोस्ट करूंगा। क्या लिखूंगा यहाँ पे, बाय रियलाइजेशन अकाउंट, और इसका अमाउंट आ जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड वन हंड्रेड। इसके बाद पॉइंट नंबर वन पे आके देखो तो ये कंप्लीट पॉइंट नंबर टू क्या कहता है, आके देखते हैं क्या कहता है। पॉइंट नंबर टू कहता है there was a joint life policy not mentioned above. Joint life policy जो फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे रियलाइज हो गई, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था अनरिकॉर्डेड एसेट और अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी के बारे में। तो मैंने आपको सिखाया था कि अनरिकॉर्डेड एसेट का कोई ट्रीटमेंट नहीं, अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी का कोई ट्रीटमेंट नहीं। यहाँ पे है ये है अनरिकॉर्डेड एसेट, जब पैसा आया तो रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर लिख लेना, बाकी इसका कोई ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। उसका लॉजिक मैंने आपको लेक्चर वन के अंदर दिया था, तो मैं यहाँ पर दोबारा से नहीं बताने वाला हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपने लेक्चर वन देख लिया होगा, और नहीं देखा है तो आई बटन में ऊपर लिंक मिल जाएगा आपको। आई बटन किस साइड आएगा अभी मेरे को याद नहीं है कि मैं इस साइड लिखने वाला हूँ एडिट करने के बाद या इस साइड, तो जहाँ भी आई बटन होगा आप वहाँ से देख लेना।
बाय बैंक अकाउंट यहाँ पे मैंने लिखा 4500 जॉइंट लाइफ पॉलिसी। इसके अलावा बाकी भी एसेट रियलाइज हुए हैं, मैंने आपको मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको बैंक अकाउंट की डिटेल सारी एक साथ लिख लेना ताकि एग्जामिनर को ढूँढने न पड़े। तो मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ, रिमेनिंग एसेट वो realise at the following value. Debtor की वैल्यू है 10,800, स्टॉक की 15,600, प्लांट एंड मशीनरी 12,000 और patent 60% of their book value. सबसे पहले जो ये बाकी एसेट है ये लिख लेता हूँ। डेटर्स की कितनी वैल्यू है 10,800, ये 10,800 पे रियलाइज हुआ, ठीक है। बाकी स्टॉक कितने पे रियलाइज होता है 15,600, और ये बाकी जो बचे हुए प्लांट एंड मशीनरी 12,000 और पेटेंट 60%, ये दोनों मैंने लिख दिया ना। हाँ, प्लांट एंड मशीनरी 12,000 पे और ये patent 60% of their book value पे। पेटेंट्स के लिए क्या करते हैं, देखो पेटेंट्स की बुक वैल्यू थी 8,000, ये बैलेंस शीट के अंदर मैंने यहाँ पे मार्क करके दिखाई। पेटेंट्स की वैल्यू टोटल थी 8,000, लेकिन 5,000 की क्रेडिटर। बेटा बैलेंस शीट के अंदर जो है वो बुक वैल्यू है और जो क्रेडिटर्स ने जो लिया था, बेटा बैलेंस शीट के अंदर ये जो 8,000 है ये बुक वैल्यू है, ये आपको ध्यान रखना है, ये क्या है बुक वैल्यू। बैलेंस शीट के अंदर जो है जो क्रेडिटर ने जो लिए थे पॉइंट नंबर वन के अंदर जो लिखा है, फिर उसकी बुक वैल्यू 5,000 थी, लेकिन उसने 3,200 पे लिए थे। उसने जो हमको क्वेश्चन के अंदर लिख के दिया है, कहता है जो पेटेंट्स हैं वो 60% ऑफ बुक वैल्यू, कितना 60% ऑफ बुक वैल्यू, मतलब जितनी भी उनकी बुक वैल्यू है उसका 60% रियलाइज हुआ है। लेकिन बुक वैल्यू कितनी है 8,000, लेकिन उस 8,000 के अंदर से 5,000 तो एक हम क्रेडिटर को दे दिया, बाकी बचे कितने 3,000। उस 3,000 का 60% हमको बैंक अकाउंट में मिला होगा। सर सिक्स थ्री थाउजेंड का क्यों? क्योंकि 5,000 के जो थे वो हमने क्रेडिटर को ट्रांसफ़र कर दिए, तो हम सिर्फ 3,000 के ही अब बेचेंगे, बाकी तो नहीं बेचेंगे। नॉर्मल लॉजिक है, इसमें इतना ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि 3,000, फिर भी मैंने आपको समझा दिया 3,000 का 60% कितना आएगा 1,800, ये हम इसको बैंक अकाउंट के अंदर हमको रियलाइज़ हो जाएगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बैंक अकाउंट के अंदर लिख दिया। अब इसका टोटल मैं करता हूँ कितना आ रहा है 4,500, 10,800, 15,600, 12,000 और 1,800, तो ये टोटल आ रहा है 44,700। तो ये बैंक अकाउंट के अंदर भी इसके एंट्री जल्दी से जाके पोस्ट कर लूँ ताकि मैं भूलूँ नहीं। बैंक अकाउंट के अंदर मैंने लिखा टू रियलाइजेशन अकाउंट 44,700। आप क्वेश्चन के ऊपर आकर देखूँ तो मैंने बैलेंस शीट पूरी ख़त्म कर दी है। पॉइंट नंबर वन और पॉइंट नंबर टू भी ख़त्म हो चुका है, और पॉइंट नंबर थ्री के अंदर क्या है, पॉइंट नंबर थ्री के अंदर सिर्फ एक ही छोटा सा पॉइंट जो हमेशा छुपा के देता है क्वेश्चन के अंदर, सर ये छुपा के कौन सा पॉइंट है, ये मैंने आपको लेक्चर वन में नहीं दिखाया था। ये जो रियलाइजेशन एक्सपेंस है हमेशा क्वेश्चन के अंदर छुपे हुए होते हैं, बच्चा अक्सर इनको करना भूल जाता है, मैं भी भूल जाता था जब मैं करता था, तो आपको भूलना नहीं है, देख लेना रियलाइजेशन एक्सपेंस हमेशा छुपा के देगा। बुक जो क्वेश्चन आएगा एग्जाम के अंदर भी उसके अंदर भी आपको छुपे हुए दिखेंगे ये कहीं ना कहीं।
तो रियलाइजेशन एक्सपेंस पंद्रह सौ रुपये के ये पे करे, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर सबसे पहले इसको पे करने की एंट्री, बैंक अकाउंट ब्रैकेट में मैंने लिखा एक्सपेंस ताकि एग्जामिनर को दिक्कत ना हो चेक करने में, पंद्रह सौ। और यहाँ पे लिखा मैंने by realisation account, bank account के अंदर इसको पोस्ट कर दिया पंद्रह सौ। बेटा अब आप रियलाइजेशन अकाउंट क्लोज करने जा रहे हो, मुझे पता है आपको लग रहा है कि क्लोज करेंगे क्योंकि क्वेश्चन हो चुका है ख़त्म, लेकिन आपको एक मैंने अजम्पशन लिखवाई थी नोट्स के अंदर, कौन सी अजम्पशन के लाइबिलिटी को आपको चेक करना है। रियलाइजेशन अकाउंट क्लोज करने से पहले आप चेक कर देना कि लाइबिलिटी सारी पे कर दी है या नहीं। अगर कोई लाइबिलिटी पे नहीं करी है तो आप उसको अज्यूम करेंगे कि बुक वैल्यू पे पे कर दी। इसके अंदर दो लाइबिलिटी मेरे को यहाँ पे दिख रही है, क्रेडिटर्स और एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड। क्रेडिटर्स की इसने डिटेल दी लेकिन एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड की डिटेल नहीं दी, तो हमको अज्यूम करना पड़ेगा कि इसने इसको बुक वैल्यू के ऊपर पे करा है। सर वैसे एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड क्या होता है, आपको एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड पत, अभी बताता हूँ, पहले इसकी एंट्री पोस्ट करता हूँ पहले मैं। छः हज़ार तीन सौ और यहाँ पे मैंने नोट लिखा है, तो मैं नोट में रिलेशन अकाउंट के नीचे ही नोट दूंगा कि it is assumed that employees provident fund has been paid at book value. मैंने अज्यूम करा है तो मैंने अजम्पशन लिख दी। एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड क्या होता है, जब जो अगर partnership फर्म के अंदर बहुत सारे एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं तो उन एम्प्लॉय की सैलरी में से कुछ पार्ट करता जाता है और वो प्रोविडेंट फंड अकाउंट के अंदर इकट्ठा होता जाता है। सर वो तो गवर्नमेंट काटती है, प्राइवेट फर्म वाले भी काटते हैं क्योंकि गवर्नमेंट की रेगुलेशन होती है काटना प्रोविडेंट फंड, तो वो सारा उस एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड अकाउंट के अंदर इकट्ठा होता रहता है। और क्योंकि ये एक ना एक दिन एम्प्लॉय को वापस करना है तो ये इसलिए बैलेंस शीट के अंदर लाइबिलिटी के अंदर शो होता है। अगर partnership फर्म पहले ही डिसॉल्व हो गई तो भी आप इसको पे करने से बच नहीं सकते, स्टैट्यूटरी ड्यू है। ये मतलब ये है कि इसको लीगली आपको पे करना ही है, आप ये पैसा खा नहीं सकते। मतलब बहुत लोग होते हैं ना, लोग नहीं मतलब बहुत सारे होते हैं फर्म्स जो अपने वर्कर्स का पैसा खा जाते हैं, तो आप इसको नहीं खा सकते, लीगली आपको इसको पे करना ही है। तो इसका एक रीज़न ये भी है पे करना, और एक अजम्पशन लिखवाई थी वो भी है इसको पे करना, तो आपको इसको भूलना नहीं है, हमेशा पे करना है। रियलाइजेशन अकाउंट जब भी क्लोज करो तो चेक कर लेना कि कोई लाइबिलिटी अनपेड तो नहीं बची है, और जब भी उसको पे करो तो नीचे अजम्पशन ज़रूर लिखनी है कि आपने अज्यूम करा है कि पे कर दिया। अगर अजम्पशन नहीं लगी और आंसर के अंदर मैं आंसर के अंदर नहीं पे हो रखी लाइबिलिटी, तो आपका ये रियलाइजेशन अकाउंट गलत हो जाएगा। रियलाइजेशन अकाउंट गलत हुआ तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट गलत हुआ, और रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर पोस्ट नहीं हुई इसलिए कैश अकाउंट भी गलत हो जाएगा। मतलब इस पॉइंट पर अगर आ, आ, आके आपने गलती कर दी तो आपका पूरा अगला आगे का क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन के अंदर यहाँ पे अगर गलती हो जाती है हमसे, और अगर ये एग्जाम के अंदर क्वेश्चन होता तो इसका हमको सब सिर्फ ट्वेंटी परसेंट मार्क्स से मिल पाते। अगर दस नंबर का आया, दस नंबर से ज़्यादा का आएगा नहीं, दस नंबर आए होते तो दो मार्क्स से मिल पाते। ठीक है, हाँ सर ठीक है।
तो ये ईपीएफ मैंने पे कर दिया, इसकी एंट्री मेरे को बैंक अकाउंट में जाके पोस्ट करनी पड़ेगी ताकि मैं बोलूँ नहीं, इसलिए पहले इसको पोस्ट कर देता हूँ। ये लो मैंने पोस्ट कर दिया इसको, ठीक है। अब क्वेश्चन हो गया है ख़त्म, लाइबिलिटी सारी पे कर दी, एसेट अगर कोई अनरियलाइज बचा तो हम मान लेंगे कि उसको रियलाइज नहीं हुआ है। और सर इस अजम्पशन के पीछे का रीज़न मैंने आपको लास्ट क्लास में नहीं बताया था, अब बता देता हूँ। बेटा देखो, स्टॉक है, प्रीपेड एक्सपेंस है, प्लांट एंड मशीनरी है, पेटेंट्स, डेटर्स, अगर इसके अंदर से कोई एसेट रियलाइज नहीं होता तो मैं ये मान लेता कि एसेट वो रियलाइज हुआ ही नहीं। सर ऐसा क्यों मानते आप? क्योंकि बाकी एसेट की वो डिटेल दे रहा है लेकिन उस एसेट की नहीं दे रहा, तो नॉर्मल इंसान क्या कहेगा कि वो एसेट रियलाइज ही नहीं होगा इसलिए उसकी डिटेल नहीं है। अगर उस वो सबकी डिटेल दे रहा है तो बाकी की भी उसकी भी डिटेल दे सकता था जो अनरियलाइज है। तो इसलिए ये अजम्पशन लॉजिकल है, इस अजम्पशन को आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई एसेट आपको दिख रहा है, जैसे इस, इसके अंदर स्टॉक है, अगर सपोज स्टॉक रियलाइज हुआ ही नहीं तो आपको नीचे अजम्पशन लिखने की ज़रूरत नहीं है कि मैंने अज्यूम करा है कि वो रियलाइज ही नहीं हुआ। अगर क्वेश्चन के अंदर उसकी डिटेल नहीं दे रहा है तो इम्प्लाइड है कि वो रियलाइज नहीं हुआ, ठीक है। हाँ सर ठीक है। तो अब इस रियलाइजेशन अकाउंट को क्लोज करना पड़ेगा बेटा। यहाँ के बाद अब आपका गार्नर वर्सेस Murray Rule शुरू होता है, जो मैंने आपको स्टेप लिखवाए थे वो। सबसे पहले मैंने आपको लिखवाया था कि रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर जो भी लॉस है आपको वो निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इस रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर सब चीज़ खत्म हो गई है, अब इसका लॉस निकल सकता है, अगर लॉस हुआ वो भी तो, अगर प्रॉफिट हुआ तो प्रॉफिट आएगा। तो देखते हैं इसके अंदर प्रॉफिट हो रहा है या लॉस। अकाउंट देख के ही पता चल रहा है डेबिट साइड का टोटल ज़्यादा आ रहा है, तो इसके अंदर कितना लॉस है देखो मैं इसको निकालता हूँ। बैलेंसिंग फिगर पहले टोटल करता हूँ, इसका कितना टोटल है, एटी नाइन सेवन फिफ्टी टोटल आ रहा है। और बैलेंसिंग फिगर इसका लॉस हो जाएगा, कितना लॉस है इसका सर, तेईस हज़ार पचास। इस तेईस हज़ार पचास को फोर थ्री टू वन जो इनका पी एस आर था इस रेशो के अंदर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के अंदर ट्रांसफर करना पड़ेगा, ठीक है ना। हाँ सर ठीक है। नौ हज़ार दो सौ इसको मैं बांटता हूँ जल्दी से, टू थ्री ज़ीरो फाइव ज़ीरो को फोर थ्री टू वन में आप भी कैलकुलेटर पे बांटो। ए का आएगा नाइन टू टू ज़ीरो, बी का सिक्स नाइन वन फाइव, सी का आ जाएगा फोर सिक्स वन ज़ीरो और डी का बैलेंस डी का आ जाएगा टू थ्री ज़ीरो फाइव लॉस का शेयर। ताकि मैं, अब आपको पता है ना हर एंट्री के डबल इफेक्ट होता है, तो इसका लॉस को आपको ट्रांसफ़र करना पड़ेगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के अंदर, तो मैं इसको जाके जल्दी से ट्रांसफ़र करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिखा अब डेबिट साइड में टू रियलाइजेशन अकाउंट, कितना लॉस है नाइन टू टू ज़ीरो और इसका सिक्स थ्री वन फाइव था शायद, और इसका सी का four six one zero two three zero five. Sir ये जो डी है ये तो इंसॉल्वेंट हो चुका है, आपने रियलाइजेशन अकाउंट का लॉस इसके अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर दिया। बेटा रियलाइजेशन का जो लॉस है, रियलाइजेशन अकाउंट का जो लॉस है, ये चारों पार्टनर बियर करेंगे, लेकिन कैश के अंदर नहीं लाएंगे, लेकिन कैश के अंदर सिर्फ वही लाएंगे जो सॉल्वेंट होंगे, ठीक है ना। ये लॉजिकल, ये लॉजिकल भी है वैसे तो, क्योंकि ये तो हम बुकिश काम कर रहे हैं ना, रियलाइजेशन अकाउंट का लॉस, रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर लॉस हुआ है, ये तो सिर्फ बुकिश एंट्री हो रही है, इसकी पार्टनर्स के घर से कुछ नहीं आ रहा, लेकिन जब कैश में मंगाएंगे जो जज ने ऑर्डर कर रहा था, तब तो इसका प्रैक्टिकल इफेक्ट आ रहा है ना कि कैश घर से ला रहा है, तो इंसॉल्वेंट पार्टनर तो नहीं ला सकता। इसका मतलब एक और लॉजिक है। लॉजिक क्या है, तो आपको लॉस ऑन insolvency कैसे पता चलेगा? लॉस ऑन insolvency आप तभी पता लगा सकते हो जब आपने रियलाइजेशन अकाउंट उसके अंदर ट्रांसफर करा हो। रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर तो हिस्सा उसका भी है ना, इंसॉल्वेंट पार्टनर का। हाँ सर है। <clears throat> तो इस क्वेश्चन के अंदर डी बिकेम इंसॉल्वेंट और 25 पैसा इन रुपी। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर, रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर लॉस हुआ है तो गार्नर वर्सेस Murray Rule लगेगा, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर नहीं बोला गया partnership डीड के अंदर कोई ट्रीटमेंट है और ये लिमिटेड लायबिलिटी partnership भी नहीं है, मतलब गार्नर वर्सेस Murray Rule इसके अंदर लगेगा। तो सबसे पहले क्या बोला था, रियलाइजेशन अकाउंट के ऊपर लॉस निकालो, मैंने निकाल रखा है। इसके बाद मेरे को जो भी लॉस हुआ वो जो भी सॉल्वेंट पार्टनर्स होंगे उन सबको कैश के अंदर लाना पड़ेगा। बेटा डी को छोड़ के सारे ही पार्टनर सॉल्वेंट है, जो डी है वो इंसॉल्वेंट है, तो जो बाकी बचे उनको हम बोलते हैं solvent, I N S O L V E N T insolvent और S O L V E N T solvent. ठीक है, हाँ सर ठीक है। तो बैंक अकाउंट मैं यहाँ पे एंट्री पोस्ट कर रहा हूँ इसको पैसे मंगाने की, क्योंकि हमने कैश अकाउंट नहीं बनाया, बैंक अकाउंट बनाया। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ बैंक अकाउंट, कितना पैसा कौन कौन लेके आएगा, सर ए लेके आएगा 9220 क्योंकि इसका रियलाइजेशन अकाउंट का लॉस यही है, बी लेके आएगा 6915 और सी लेके आएगा 4610। डी तो नहीं ला पाएगा क्योंकि इंसॉल्वेंट है। तो इसकी एंट्री में बैंक अकाउंट के अंदर भी पहले पोस्ट कर देता हूँ, पैसा आ जाएगा A capital account, B capital account और सी कैपिटल अकाउंट। कितना कितना पैसा, 9220, 6915 और 4610। तो कैपिटल अकाउंट के अंदर से देख के रखना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब क्या करना है, अब उसके बाद मेरे को निकालना था लॉस ऑन insolvency, कितना लॉस है, तो ये तो कैपिटल अकाउंट का बैलेंसिंग फिगर होता है इंसॉल्वेंट पार्टनर की। हाँ सर, देखो डी की जो कैपिटल अकाउंट है सिर्फ डेबिट के अंदर ही बैलेंस है, क्रेडिट के अंदर कोई बैलेंस नहीं है। तो डेबिट साइड का रोल कितना हो रहा है 10,720। लेकिन क्वेश्चन के अंदर उसने बोला है 25 पैसा इन अ रुपी रियलाइज हो गया है। 25 पैसा इन अ रुपी, लॉजिकल लॉजिक क्या था इसका कि एक रुपये में 100 पैसे होते हैं और आपको 25 पैसे मिले हैं, यानी कि सिर्फ 25% पैसे मिल पाएगा। तो 10,720 इससे हमको लेना है डेबिट साइड में जो आपको टोटल दिख रहा है इसका, लेकिन ये कितना परसेंट दे पाएगा, सिर्फ 25%। और टेन ten thousand seven hundred and twenty का 25% अगर मैं करूं तो कितना आता है ये 2680। ये 2680 कैश के अंदर मिलेगा या फिर बैंक है इसके अंदर तो बैंक, बैंक से मिलेगा। ये पैसा partnership फर्म के पास आ जाएगा। तो इससे जो पैसा मिला, पहले मैं वो पैसा लिख रहा हूँ। क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि मेरे को लॉस ऑन insolvency निकालना है। insolvency की वजह से क्या लॉस हुआ ये निकालना है। लॉस होगा तभी पता चलेगा जब ये पता चलेगा कि डी से कितना पैसा नहीं मिला।
तो इसलिए मैंने क्या करा, पहले एंट्री पोस्ट करी किस चीज़ की, जितना भी पैसा इंसॉल्वेंट पार्टनर से रिकवर हो पाया, इसको आप बोल सकते हो रिकवरी, ब्रैकेट में लिखना चाहो लिख देना, मैंने नहीं लिखा। अब ये जो बैंक में पैसा है तो बैंक अकाउंट के अंदर इसकी एंट्री पोस्ट करनी पड़ेगी। सर क्या एंट्री पोस्ट करेंगे, टू डीज कैपिटल अकाउंट है ना, कितना पैसा है 2680, और जो बाकी बचा वो डी नहीं ला पाएगा, वही है लॉस ऑन insolvency. आप बैलेंसिंग फिगर निकालें, 10,720 में से 2680 माइनस करेंगे तो 8040 आएगा। सर 8040 आ गया। अब ये लॉस पार्टनर को बेयर करवाना पड़ेगा। ये यहाँ तक जो मैंने अभी तक करवाया आपको, ये तो मैंने उस एग्जांपल के अंदर भी करवाया था। अब यहाँ के यहाँ पे मैं क्वेश्चन पूरा करूँगा, ये तो बुक का क्वेश्चन है, तो आप यहाँ पे ध्यान से समझना कैसे इसको परफॉर्म करते हैं। 8040 का लॉस बैलेंसिंग फिगर मैंने साइड में लिखा है, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, मन में नोट कर लेना। 8040 लॉस ऑन insolvency है। कैसे निकाला है ये, डेबिट साइड का टोटल करा और जो रिकवरी हुई वो माइनस करा, मतलब कि बैलेंसिंग फिगर मैंने आपको नोट के अंदर ब्रैकेट में लिख के दिया था कि ये इंसॉल्वेंट पार्टनर का बैलेंसिंग फिगर होता है, ठीक है। तो ये 8040 जज ने कहा था कि आप capital on the date of dissolution, capital on the date of dissolution के रेशो के अंदर बियर करोगे, कैपिटल निकाल लेना on the date of dissolution और फिर जो भी रेशो आएगा उसके अंदर बियर करेंगे। लेकिन जिस पार्टनर का डेबिट बैलेंस होगा कैपिटल के अंदर वो लॉस नहीं बियर करेगा। रियलाइजेशन अकाउंट का लॉस तो बियर करेगा लेकिन insolvency वाला लॉस वो बियर नहीं करेगा। तो सर इसके अंदर डेबिट बैलेंस किस किसका है? सर सी और डी का मेरे को डेबिट बैलेंस दिख रहा है। मैंने आपको बताया था capital on the date of dissolution आप कैसे निकालते हो। आप सबसे पहले लिखते हो बैलेंस, जो भी बैलेंस शीट के अंदर दिया है, उसके बाद आप उसके अंदर से आप एडजस्ट करते हो। क्या क्या एडजस्ट करते हैं सर, जो भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, लॉस है, रेक्टिफिकेशन, जो भी आपको एडजस्ट करना है, जो भी बैलेंस शीट के अंदर दिया है डिटेल, वो सब आप उसको एडजस्ट करेंगे, उसके बाद आएगी। लेकिन इस क्वेश्चन के अंदर अगर मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊं, क्वेश्चन के अंदर कोई एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट नहीं, कोई एक्यूमुलेटेड लॉस नहीं है, जो भी बैलेंस, जो भी कैपिटल है सब कुछ एडजस्टेड ये हमको दी हुई है ए बी सी डी की कैपिटल, यानी कि जो बैलेंस वाली बैलेंस शीट में जो ये कैपिटल दिख रही है हमको, जो मैंने balance brought down capital account के अंदर लिखी है, इसी रेशो में बेयर करेंगे लॉस। और इसके अंदर से भी क्रेडिट कैपिटल सिर्फ ए की और बी की मेरे को दिख रही है, आपको भी दिखनी चाहिए, सिर्फ ए और बी का ही क्रेडिट बैलेंस है चालीस हज़ार और बीस हज़ार, और सी और डी का डेबिट बैलेंस है, तो आप इनसे लॉस नहीं मंगवा सकते। क्यों नहीं मंगवा सकते सर? रूल यही कहता है कि आप जिनकी डेबिट कैपिटल है उनसे आप लॉस नहीं मंगवा पाओगे। तो 8040 चालीस हज़ार इस टू ट्वेंटी थाउजेंड यानी कि forty thousand is to twenty thousand के अंदर बियर करेंगे ए और बी। लेकिन ये जो है गार्नर वर्सेस Murray Rule, आपको ये साबित करना पड़ेगा कि आपको ये रूल आता है, आपने चीटिंग नहीं करी है। सर साबित करना क्यों पड़ेगा? साबित करना किसको पड़ेगा? अगर एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन आया तो आपको एग्जामिनर को ये दिखाना है कि आपको ये रूल आता है। तो आप कैसे दिखाएंगे? आप इसका बनाएंगे वर्किंग नोट। वर्किंग नोट वन मैंने बना रखा है, टू यहाँ पे बनाता हूँ। टू पे मैंने लिखा loss due to insolvency कैसे निकाला मैंने? कैपिटल बैलेंस दस हज़ार सात सौ बीस डी का, और उसके अंदर से रिकवरी मैंने माइनस करता, मैंने यहाँ पे रिकवरी माइनस करी twenty five percent of seven ten thousand seven hundred and twenty कितना है टू सिक्स एट जीरो। हाँ सर एकदम ठीक। तो लॉस ड्यू टू insolvency कितना आ जाएगा एट जीरो फोर जीरो। अब मैं, मैंने यहाँ पे लॉस ड्यू टू insolvency निकाला। अब मेरे को उसको शो करना है कि मेरे को लॉ वो मेरे को गार्नर वर्सेस Murray Rule आता है, तो मैं कैसे शो करूँगा? मैं यहाँ पे थोड़ी सी थ्योरी लिखूंगा। थ्योरी मतलब इंग्लिश। मैं लिखता हूँ loss on insolvency will be borne by solvent partner in their capital ratio. ठीक है ना, सिर्फ सॉल्वेंट पार्टनर ही हैं जो कैपिटल बियर करेंगे, लेकिन इसकी एक्सेप्शन है। क्या एक्सेप्शन है सर? एक्सेप्शन ये है जिसकी डेबिट बैलेंस होगा वो बियर नहीं करेगा। तो मैंने लिखा यहाँ पे loss on insolvency will be borne by solvent partners in their capital ratio. ठीक है, हाँ सर एकदम ठीक है। फिर हाउएवर लिखा, however loss on insolvency will not be borne by partners having debit balance in having debit balance in their capital accounts. ठीक है, हाँ सर एकदम ठीक है, जिनकी डेबिट बैलेंस होता है वो बियर नहीं करते। तो उसके आगे मैं क्या लिखता हूँ, लिखता हूँ therefore loss on insolvency, therefore loss on insolvency will be will be borne by A and B in the ratio. किस रेशियो के अंदर? जो इनकी कैपिटल है forty thousand is to twenty thousand, four is to two मत लिखना, आप उसको शो करवा देना कि मेरे को पता है कि कैपिटल रेशियो के अंदर वो लॉस बेयर करते हैं, तो forty thousand is to twenty thousand ratio आ जाएगा फोर इज टू टू। तो अब इस लॉस को मैं बेयर करवाता हूँ, इनको कैसे सर बेयर करेंगे, बेयर कैसे करते हैं? देखो पार्टनर को बेयर करना है तो पार्टनर्स की कैपिटल डेबिट, जिसको बेनिफिट मिला उसकी कैपिटल क्रेडिट। देखो मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ, जो ए है, जो डी है, इसको eight thou-, eighty eight thousand forty, eight zero four zero, ये जो बैलेंस है इसका बेनिफिट किसको मिला है? डी को। सर डी को कैसे बेनिफिट, बेनिफिट मिला? वो इंसॉल्वेंट हो गया, इस वजह से दस हज़ार सात सौ बीस की बजाय सिर्फ दो हज़ार छः सौ अस्सी ही पे करने पड़े, बाकी जो हुआ वो उसको पे नहीं करना पड़ा, यानी कि उसको हो गया बेनिफिट, तो उसकी कैपिटल हो जाएगी क्रेडिट। इस क्रेडिट को करने में किस किस का हाथ है? सर ए और बी का हाथ है। हाथ मतलब क्या, ये जो इसके, इसको फायदा हुआ है इसका कॉरस्पॉन्डिंग नुकसान, ये जो इसको फायदा हुआ है एट जीरो फोर जीरो का, इसका कॉरस्पॉन्डिंग नुकसान कौन कौन बियर कर रहा है? सर ए और बी बियर कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा बाय एस कैपिटल अकाउंट, सिर्फ डी के कैपिटल अकाउंट के अंदर पोस्ट कर रहा हूँ, और लिखता हूँ यहाँ पे बाय बी कैपिटल अकाउंट कितना है एट जीरो फोर जीरो, किस रेशियो के अंदर? फोर इस टू टू के अंदर। मैं इसको फोर इस टू टू के अंदर डिवाइड करता हूँ तो ए ने बियर करा फाइव थ्री सिक्स जीरो और बी ने बियर करा टू सिक्स एट जीरो। ये समझ में आया?
यहाँ पे बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूज़न होती है, मैं एक बार और बता देता हूँ। देखो आप वीडियो पीछे करके भी आप इसको दोबारा से समझ सकते हो, लेकिन पीछे करने से क्या होगा, जो मैंने अभी समझाया है वही कॉन्सेप्ट, वही चीज़ आप दोबारा देखोगे, इसलिए मैं इसको दूसरे तरीके से समझा रहा हूँ। आपको नहीं समझ में आया तो एक बार देख लो, आपको समझ में आ गया तो भी स्किप मत करो, सिर्फ कितना कुछ 10-20 सेकंड लगेंगे, आप देख लो कि कैसे। बेटा डी ने 10,720 बिजनेस के अंदर से एक तरीके से विड्रॉ कर रखे हैं, यानी कि 10,720 डी से हमको लेने थे, हमको किसको, बिजनेस को, लेकिन उससे हमने कितने पैसे लिए, 2,680, 25 पैसा इन रुपी जो यहाँ पे आपको कैपिटल अकाउंट के अंदर दिख रहा है, बाय बैंक अकाउंट मैंने लिखा है 2680, लेकिन जो बाकी पैसा बचा वो तो बी ने नहीं दिया, मतलब वो तो डी ने नहीं दिया, तो वो फायदा हो गया ना डी को, कितने रुपए का सर, 8040 का बैलेंसिंग फिगर जो है। बिजनेस के लिए तो लॉस ऑन insolvency है, लेकिन डी का पर्सनली देखे तो डी को इतने पैसे नहीं देने पड़े, तो ये जो नुकसान बिजनेस को हुआ है लॉस ड्यू टू insolvency, ये नुकसान एक तरीके से डी का फायदा है। तो डी का कैपिटल अकाउंट एक तो हमको क्लोज करना ही पड़ेगा, ऐसे तो कैपिटल अकाउंट नहीं छोड़ सकते, बैलेंस बचा 8040 का, ये तो हमको क्लोज करना ही पड़ेगा। तो ये जो डी को फायदा हुआ है 8040 का, इसका कॉरस्पॉन्डिंग नुकसान ए और बी अपने कैपिटल अकाउंट से बियर कर रहे हैं, तो इसलिए मैंने डी के कैपिटल अकाउंट में पोस्ट करा by A capital account by B capital account. Sir capital account से करा क्योंकि कोई और अकाउंट है नहीं, मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से नहीं कर सकता क्योंकि अकाउंट है ही नहीं, सिर्फ पार्टनर ही बेयर कर रहे हैं, तो पार्टनर के कैपिटल अकाउंट से चार्ज करा कितना कितना 5360 और 2680, रेशो फोर एस टू है, इसलिए 8040 को फोर एस टू के अंदर मैंने डिवाइड करके यहाँ के यहाँ पे लिख दिया। यहाँ तक बात समझ में आती है? हाँ सर आती है। तो ये एंट्री तो अभी सिर्फ डी के अकाउंट में हुई है, लेकिन ए ने और बी ने जो लॉस बियर करा है उसकी एंट्री ए और बी के कैपिटल अकाउंट में भी होगी। सर ए और बी को लॉस मिला है तो डेबिट साइड एंट्री होनी चाहिए। हाँ बिल्कुल डेबिट साइड एंट्री होगी। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ किसकी वजह से इनको लॉस बियर करना पड़ा है, डी के कैपिटल अकाउंट की वजह से, यानी कि इन्होंने अपने कैपिटल का कुछ हिस्सा, आप ऐसे भी समझ सकते हो, अपनी कैपिटल का कुछ हिस्सा डी के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया। तो मैं यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखता हूँ डेबिट साइड में टू डी कैपिटल अकाउंट, किस किस के अकाउंट के अंदर एंट्री पोस्ट कर रहा हूँ सर, ए और बी के अंदर पोस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि सी और डी ने तो लॉस बियर करा ही नहीं। तो ए और बी के अंदर मैंने कितना कितना बियर करा है, ए ने 5360 और बी ने 2680, तो यहाँ पे मैंने लिखा to D capital account 5360 और 2680 मैंने ए और बी के कैपिटल अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया। यहाँ तक आपको बात समझ में आई? हाँ सर समझ में आई है। इसके अंदर कुछ मतलब थोड़ा सा इसके अंदर कंफ्यूजन बच्चों को हो जाता है, आपको नहीं होना चाहिए क्योंकि मैं समझा रहा हूँ इतने अच्छे तरीके से, मतलब मुझे लगता है कि अच्छा तरीका है, आपको नहीं लगता, लगता या नहीं लगता, वैसे मुझे लगता है कि आपको भी मेरा तरीका पसंद आता है क्योंकि आप ये वीडियो तभी देख रहे हो कि आपने लेक्चर 1 देखा है। तो आप थोड़ा विश्वास करो, मेरी बात समझो कि ये जो लॉस ऑन insolvency है इसकी एंट्री एक ही अकाउंट में दोनों साइड हो रही है, इससे बच्चों को कंफ्यूजन होती है। डी को पैसा मिला मतलब डी को बेनिफिट मिला, किसने दिया, ए ने और बी ने, तो डी को डी के अकाउंट में ए और बी कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हो गए। ए और बी ने नुकसान उठाया, किसकी वजह से नुकसान उठाया, डी की वजह से, मतलब अपने कैपिटल का कुछ हिस्सा डी को ट्रांसफर करा तो इसके कैपिटल अकाउंट के अंदर तो डी कैपिटल अकाउंट होया। मतलब अगर आप जनरल एंट्री देखेंगे तो क्या होगी, एस कैपिटल अकाउंट डेबिट क्योंकि ए ने लॉस बियर करा, बीस कैपिटल अकाउंट डेबिट क्योंकि बी ने भी लॉस डेबिट करा, और फायदा किसको हुआ, डी को, टू डीज कैपिटल अकाउंट। इस जनरल एंट्री को अगर आपने साइड में लिख नहीं लिखा है तो आप मतलब एक काम करो, अगर आपको समझ में नहीं आया तो साइड में ये एंट्री लिखो, A's capital account debit, B's capital account debit, to D's capital account, और इसको आप पोस्ट करके देखो तो यही अफेक्ट बनेगा। ठीक है, हाँ सर ठीक है। अब चलते हैं हम इसमें आगे। बेटा आगे का स्टेप जो मैंने आपको लिखवाया था, आगे का स्टेप जो मैंने आपको लिखवाया था, मैंने कहा था लॉस ऑन insolvency जब आपने बेयर करवा दिया उसके बाद स्टेप नंबर जो भी फोर या फाइव जो भी था आपने देखा, आपने लिखा है, आपको पता है, कॉपी खोल के देख सकते हो। उसके अंदर मैंने कहा था कि अब नॉर्मली आप जैसे सारे अकाउंट क्लोज करते हो वैसे ही सब अकाउंट क्लोज करोगे। तो आप नॉर्मली कैसे करते हो, आप रियलाइजेशन अकाउंट को पहले क्लोज करते हो और उसके बाद कैश अकाउंट अपने आप टैली हो जाता है। तो डी का कैपिटल अकाउंट तो यहाँ पे हो चुका है क्लोज, तो बाकी बचा किसका, ए बी और सी का। ए का कैपिटल अकाउंट सबसे पहले क्लोज करते हैं, तो ए के कैपिटल अकाउंट में कितना बैलेंस आ रहा है सर, इसका डेबिट और क्रेडिट देखें तो क्रेडिट साइड का टोटल ज़्यादा आ रहा है, तो कितना फोर नाइन डबल टू जीरो इसका क्रेडिट साइड का टोटल है। तो डेबिट साइड का बैलेंसिंग फिगर ये कैश के अंदर या फिर यहाँ पे बैंक अकाउंट बन रहा है तो बैंक से लेके जाएगा सर, कितना लेके जाएगा, बैलेंस फिगर जल्दी से निकालते हैं, four nine two two zero minus में nine double two zero minus five three six zero, आप कैलकुलेटर पे कर रहे हो मुझे पता है। तो बैंक अकाउंट में लिखा मैंने three four six four zero balancing figure है, जो कि ये बैंक अकाउंट से अपने लेके जाएगा जब बिजनेस क्लोज हो जाएगा। बिजनेस क्लोज ही हो रहा है, सब कुछ खत्म हो चुका है। इसके बाद बी का कैपिटल अकाउंट क्लोज करते हैं, डेबिट देखा क्रेडिट देखा, क्रेडिट साइड का टोटल मुझे ज़्यादा दिख रहा है, कितना टोटल है, two six nine one five total आ रहा है इसका, हाँ सर यही टोटल आ रहा है। और डेबिट साइड में इसका कितना है, six nine one five two six eight zero. Balance figure निकालता हूँ, ये कितना कैश के अंदर लेके जाएगा, ये बैलेंस फिगर आता है वन सेवन थ्री टू जीरो, सत्रह हज़ार तीन सौ बीस रुपये ये बैंक से लेके जाएगा घर। ठीक है, अब सी का कैपिटल अकाउंट क्लोज करते हैं, क्रेडिट साइड देखी मैंने और फिर डेबिट साइड देखी, मेरे को दिख रहा है कि सी का डेबिट साइड का टोटल ज़्यादा आ रहा है, यानी कि बिजनेस से इसने, बिजनेस को इसने जितना दिया है उससे ज़्यादा बिजनेस से बिजनेस से इसने लिया है। क्या बोला मैंने? इसने जितना आज तक बिजनेस को दिया है, यानी कि partnership फर्म को दिया है, उससे ज़्यादा इसने लिया है। कितना लिया है सर? बत्तीस सौ और four six one zero. Debit side को टोटल कर रहा हूँ, कितना आ रहा है? सेवन एट वन ज़ीरो। इसने आज तक बिजनेस से इतना लिया है। और सर इसने दिया क्या है बिजनेस को? Sir four six one zero. Realisation account के टाइम पे जो लॉस लेके आया था, ये क्रेडिट साइड का टोटल देख रहा हूँ, फोर सिक्स वन जीरो इसने दिया है। तो बाकी का पैसा इसको घर से लेकर आना पड़ेगा, ये तो इंसॉल्वेंट नहीं है तो ये तो घर से ला सकता है। हाँ सर बिल्कुल ला सकता है। तो मैंने यहाँ पे लिखा बाय बैंक अकाउंट थ्री टू ज़ीरो ज़ीरो, ये इतना पैसा घर से लेके आएगा। अब मैं जब ये तीन एंट्री कैश अकाउंट के अंदर पोस्ट करूँगा तो कैश अकाउंट मेरा मैच होना चाहिए, तभी हमको पता चलेगा कि हमने क्वेश्चन ठीक करा है या गलत करा है। तो मैं इन तीनों को कैश अकाउंट बैंक अकाउंट के अंदर पोस्ट करूँगा और उसका टोटल अगर मैच हुआ मतलब हमारा सब कुछ सही करा है। तो अब चलते हैं बैंक अकाउंट की तरफ। सबसे पहले पैसा आने की एंट्री यहाँ पे लिख देता हूँ, कौन लेके आया पैसा, सी लाया थ्री टू डबल ज़ीरो, यहाँ पे मैंने लिख दिया थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। और कौन कौन ले, और ए और बी जो है ये कैपिटल लेके जा रहे हैं क्योंकि इनका डेबिट साइड में टोटल बच रहा था, कितना है यहाँ पे कैश अकाउंट के अंदर देखता हूँ मैं, three four three four six four zero और वन सेवन थ्री टू ज़ीरो, ये इनका टोटल जो ये बैंक से लेके जाएंगे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ थ्री फोर सिक्स फोर ज़ीरो और वन सेवन थ्री टू ज़ीरो, ये बैंक अकाउंट से लेके जाएंगे पैसा घर। और कैपिटल अकाउंट अब हो गया है क्लोज, रियलाइजेशन अकाउंट हमने पहले क्लोज कर दिया था, सिर्फ बचा है बैंक अकाउंट। अगर ये टोटल मैच हुआ मतलब क्वेश्चन हुआ है सही। देखते हैं इसका टोटल क्या आ रहा है। सबसे पहले मैं करता हूँ डेबिट साइड का टोटल, आप भी करो कैलकुलेटर पे, five three five double four seven double zero nine two two zero six thousand nine hundred fifteen four six one zero दो हज़ार छः सौ अस्सी और बत्तीस सौ, seventy one thousand eight hundred sixty इसका डेबिट साइड का टोटल आ रहा है। क्रेडिट साइड में देखता हूँ क्या यही टोटल आ रहा है, तो twelve thousand one hundred one five double zero six three double zero three four six four zero और सत्रह हज़ार तीन सौ बीस। क्रेडिट साइड में भी यही टोटल आ रहा है सेवन वन एट सिक्स ज़ीरो, मतलब हमने क्वेश्चन करा है सही, बैंक अकाउंट का टोटल हो गया मैच और ये क्वेश्चन इसके साथ हुआ ख़त्म। इस क्वेश्चन को करने के बाद आपको ये समझ में आ गया होगा कि अगर पार्टनर हो जाए इंसॉल्वेंट तो आपको करना क्या है। हाँ सर बिल्कुल समझ में आ गया। गार्नर वर्सेस Murray Rule कब कब अप्लाई होता है आपको ये समझ में आ गया? हाँ सर आ गया। नहीं समझ में आया है, मैंने पूरी कोशिश करी, अगर आप मैंने पूरी कोशिश करी आपको समझ में आ गया हो, नहीं समझ में आया है तो, तो क्या कर सकते हैं अब आप देखो आप क्या कर सकते हो। मैंने पूरी कोशिश करी कि आपको समझ में आए। और ये करने के बाद एक मैंने आपको पॉइंट पढ़ाया था, पॉइंट नंबर थ्री जो था नोट्स के अंदर, सर पॉइंट नंबर थ्री मतलब मैंने आपको एक्सेप्शन पढ़ाई थी कि सारे पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाए तब भी गार्नर वर्सेस Murray Rule नहीं लगेगा। अगर सारे पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाते हैं तो उसका एक अलग कॉन्सेप्ट है, वो हम अगले लेक्चर्स के अंदर देखेंगे। आज हमने पढ़ा है गार्नर वर्सेस Murray Rule कब कब अप्लाई होता है और उसको प्रैक्टिकली कैसे अप्लाई करेंगे क्वेश्चन के अंदर, ये मैंने आपको बताया। अब आप घर जाके कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहो तो कर सकते हो। अगर क्वेश्चन पहले देख लेना, सारे पार्टनर इंसॉल्वेंट ना हुए हो तभी आप उस क्वेश्चन को करना। अगर सारे पार्टनर इंसॉल्वेंट हो चुके हैं तो उसका कॉन्सेप्ट मैंने अभी आपको नहीं बताया, आपसे क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। तो क्वेश्चन आप घर जाके देख सकते हैं कि जो भी पार्ट, जो भी insolvency का क्वेश्चन हो वो आप घर जाके अटेम्प्ट करना, वो आपका क्वेश्चन हो जाएगा, हो जाना चाहिए। और कोई एडजस्टमेंट बची, मैं अभी मैं अभी एनालाइज करूँगा बुक को, कोई हार्ड क्वेश्चन होगा तो मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट लेक्चर में उसको करवाने की। नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे अभी बता देता हूँ। ये insolvency Garner versus Murray rule, इसका एक क्वेश्चन भी करना करेंगे, और insolvency ऑफ ऑल पार्टनर्स का क्वेश्चन है बुक के अंदर, वो भी आपको करवाऊंगा, और insolvency ऑफ ऑल पार्टनर्स का कॉन्सेप्ट भी आपको बताऊंगा। मतलब नेक्स्ट क्लास के अंदर हमारा कॉन्सेप्ट थोड़ा ईजी रहेगा, insolvency of all partner easy है। और आज का लेक्चर होता है यहीं पे ख़त्म। और दूसरी बात कि partnership accounts में इस चैनल के ऊपर पूरा अपलोड करने वाला हूँ, बीच में एग्जाम आ गए थे तो मैंने अपलोड नहीं करा था, अब लेकिन मैंने लेक्चर टू अपलोड करा है, इसके बाद सारे लेक्चर आते रहेंगे टाइम टू टाइम। और अगर आपको सारे लेक्चर एक जगह देखने हैं तो आप चैनल के ऊपर क्लिक करें, चैनल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको प्लेलिस्ट का एक ऑप्शन दिखेगा। प्लेलिस्ट के अंदर मैं जितने भी चैप्टर डालूंगा सबके मतलब हेडिंग वहाँ पे लिखी रहेगी। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा A S twenty two lecture number, इसको आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेंगे दो लेक्चर, लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू, पूरे ए एस ट्वेंटी टू इसके अंदर कवर है। अगर आपने नहीं देखी, आपको ए एस ट्वेंटी टू हार्ड लगता है तो ज़रूर देखें। ऐसे ही यहाँ पे partnership की प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी। पार्टनरशिप अकाउंट फुल चैप्टर लिखा हुआ है मैंने, लेक्चर नंबर वन पहले ही आ चुका है, लेक्चर नंबर टू ये मैं अपलोड कर दिया है। इसके बाद लेक्चर नंबर थ्री फोर फाइव जैसा भी चलेगा सब कुछ चलता रहेगा। इसके बाद हम कोशिश करेंगे कंसोलिडेशन के लेक्चर बनाने की, लेकिन partnership के अकाउंट, अकाउंट, partnership accounts के अंदर अभी टाइम लगेगा तो कंसोलिडेशन के अंदर भी थोड़ा टाइम लग सकता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि अगले लेक्चर की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.